हैं हम लोग। आज हम लोग एक दिन की गैप के बाद मिल रहे हैं। कल थोड़ा सा इमरजेंसी वर्क था मुझे, इसलिए मैं आपको समय नहीं दे पाया दोस्तों। आज हम लोग बात करते हैं स्पेशली जो आज की टिपिकल लड़कियों की सबसे बड़ी प्रॉब्लम है, ठीक है। जेंट्स भी कुछ हद तक इससे प्रभावित होता है, लेकिन ज्यादातर केसेस में लड़कियाँ प्रभावित होती है दोस्तों। आज हम बात कर रहे हैं एनोरेक्सिया नर्वोसा, <clears throat> यानी आप अंदर से ही खाने के प्रति अगर आपको अरुचि हो जाती है, उसको हम एनोरेक्सिया नर्वोसा के लेवल पर देखते हैं। यानी पेशेंट बोलता है कि साहब कितने भी पकवान मेरे सामने रख दो, मुझे खाने की इच्छा नहीं कर रही है, मैं नहीं खाऊँगा, ठीक है। अगर ऐसा कोई भी केस आता है, आपको एनोरेक्सिया नर्वोसा के जैसे डील करना है, ठीक है। जब आप जनरल टॉनिक नेचुरल टॉनिक की बात करते हो तो ये दो सबसे बेस्ट प्रोडक्ट होता है जब यहाँ पर काम किया जाएगा इनके माध्यम से। जनरल टॉनिक में S one, L one, A three, F one, W, ये पाँच मेडिसिन है। इसी प्रकार नेचुरल टॉनिक की बात करेंगे, S ten, A three, F one, L one, W ये पाँच हैं टोटल अलग अलग। एक जनरल टॉनिक जो होता है स्टमक से लगाकर लिम्फेटिक प्रोडक्शन के तरफ लेकर जाता है, और जो नेचुरल टॉनिक होता है वो बेसिकली आपके, आपको दो तरह से उसको भेज सकते हो। अगर ब्रेन की तरफ भेजना तो वहाँ भी भेज सकते हो, इंटेस्टाइन की तरफ भेजना तो वहाँ भी भेज सकते हो। आप जैसे जनरल टॉनिक बनाया, S two C fifteen B डाल दिया आपने, स्पेशली स्टमक के तरफ, आपने स्पेशली ग्लैंडुलर ऑर्गन की तरफ जो है आपकी मेडिसिन को फ्लो को बढ़ा दिया आपने, इसलिए ग्लैंडुलर ऑर्गन की तरफ आपने बढ़ाया, इसका मतलब आपने फंक्शंस को तेज किया, ठीक है। ब्लड सर्कुलेशन बढ़ाया, <clears throat> सी फिफ्टीन एट किया तो वहाँ पर स्पेशली स्टमक के लेवल को आपने जितना भी प्रॉब्लम्स है वहाँ पर उसको रिपेयर रिजनरेट करने की कोशिश किया, और एस टू मतलब ग्लैंडुलर ऑर्गन की तरफ। अब जनरल टॉनिक को आपने नेगेटिव भेजा, यहाँ पर जनरल टॉनिक को आपने डी फोर में भेजा, तो इन मेडिसिन से थोड़ा सा लाइटर भेजा, तो यहाँ पर ये मेडिसिन उस ऑर्गन की तरफ जहाँ S two C fifteen B जा रहा है वहाँ पर प्यूरिफिकेशन काम करेगा दोस्तों, और प्यूरिफाई ये करेगा, न्यूट्रिशन ये देगा, और इस प्रकार से आप ऑर्गन के फंक्शंस को जनरेट करते हो दोस्तों। इसी प्रकार नेचुरल टॉनिक की जब बात करते हो, नेचुरल टॉनिक का मेन काम होता है एस्टेन। एस्टेन स्पेशली वहाँ पर आपके इंटेस्टाइन पे वर्क करता है। जब सी टेन वर वन वाई आप ऐड करके दे रहे हो, आप पूरे इंटेस्टाइन से प्यूरिफिकेशन कर रहे हो, वॉश आउट कर रहे हो, जितने भी गुड और बैड बैक्टीरिया के जो डिस्टर्बेंसेस होते हैं उनको क्लियर कर रहे होते हो दोस्तों, इसलिए यहाँ पर बेहतरीन वर्क देखने को मिलता है। तो ये कंडीशन टेबल प्रैक्टिस के अकॉर्डिंग आपको सेट करने को मिलेगा। उसके लिए बहुत सारी थीसिस समझना जरूरी होता है, जो स्टेप बाय स्टेप सारी चीजें जब आप ऑडियो सुनते हो जनरल टॉनिक नेचुरल टॉनिक के, आपको सारी चीजें वहाँ पर देखने को मिल जाती है। जब आप एनोरेक्सिया नर्वोसा की बात करते हो दोस्तों, बहुत ही सीरियस ईटिंग डिसऑर्डर होता है। इसके परिणाम स्वरूप आप याद रखिएगा दोस्तों, अनहेल्दी प्राय डेंजरसली वेट लॉस होता है। अनहेल्दी मतलब जो आपके हेल्थ के लिए बहुत नुकसानदायक होता है, और इसी कारण से दोस्तों अनहेल्दी ईटिंग डिसऑर्डर्स वहां पर जब डेवलप होगा तो डेंजरस वेट लॉस डेवलप होता है दोस्तों। अर्थात व्यक्ति वजन बढ़ने से डरने लगता है, ठीक है, डरने लगता है तो उसको ये लगता है कि मैं भोजन करूंगा, खाना खाऊंगा तो मेरा वेट और बढ़ जाएगा, और वो उस डर के मारे खुद को भूखा रखने के साथ ही साथ खाना खाने पर उल्टी कर पूरा भोजन तक निकाल देने की कोशिश करता है दोस्तों। यानी ये एक प्रकार से अगर देखा जाए ना तो फंक्शनल बीमारी नहीं है, मानसिक बीमारी है, मेंटल, याद रखिएगा। इसीलिए एनोरेक्सिया नर्वोसा को एक तरह से मानसिक बीमारी के रूप में ट्रीट करना चाहिए दोस्तों। जितना भी ईटिंग डिसऑर्डर से जुड़ी प्रॉब्लम्स होती है वो सारी के सारी कहीं ना कहीं इंटरकनेक्ट होती है एनोरेक्सिया नर्वोसा से। इसीलिए यह व्यक्ति की जान जाने का कारण भी यही एनोरेक्सिया नर्वोसा होता है। आप ध्यान रखो, कई बार ऐसा होता है कि किसी व्यक्ति को तो खूब खाना भोजन मिल रहा है, लेकिन किसी व्यक्ति को तो कुछ भी नहीं मिल पाता, ठीक है। ऐसी कंडीशन में जब न्यूट्रिशन नहीं मिलता है, आगे जाकर एनोरेक्सिया नर्वोसा में कन्वर्ट होकर उस पेशेंट की जान भी चली जाती है दोस्तों। इसलिए <clears throat> जब भी हम इन टेबल प्रैक्टिस में इन, इन इस तरह के किसी भी कंडीशन को हम रिलेटेड देखते हैं, हमें क्लियरली याद रखना है दोस्तों, जब भी ये कंडीशन देखने को मिलती है, जितनी भी एडोलसेंट वुमन है, यौवनावस्था को प्राप्त करने वाली जितनी भी लड़कियां हैं, उनमें सबसे कॉमन रूप से देखने को मिलता है दोस्तों। ये सभी के सभी वहां पर अपने बॉडी को, काया को मेंटेन करने के लिए फूड को रिस्ट्रिक्ट करती है और <coughs> सॉरी इसी कारण से उनमें ये प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है। लेकिन कई बार हम देखते हैं दोस्तों, जितनी भी एनोरेक्सिया से ग्रसित आप कंडीशन देखते हो तो सभी एज के वुमेन और मेन इससे प्रभावित होते हैं, according to atmosphere, according to their development. वहां पर उनको न्यूट्रिशन मिल रहा है या नहीं मिल रहा, उसके अकॉर्डिंग जान वहां पर निर्भर करता है। इसीलिए जो हेल्दी बॉडी वेट नहीं मेंटेन कर पाने के द्वारा कैरेक्टराइज होती है दोस्तों, यानी वेट बढ़ नहीं जाए इस बात का डर उसको लगातार बना रहेगा, और यही कारण है उसको ऐसा लगता है कि मेरी बॉडी में कहीं ना कहीं अनइजीनेस हो जाएगी, अगर मैं मोटा हो गया तो मेरे काम नहीं होगा, ठीक है। इसीलिए आजकल के समय में अच्छे दिखने की प्रतिस्पर्धा किसमें नहीं है दोस्तों, ठीक है। इसीलिए जितने भी हमारे बॉलीवुड के हीरो हीरोइन है ना, वो सबसे ज्यादा इस रोग को डेवलप करने के सबसे बड़े कारण है, ठीक है। वही लोगों ने लोगों को इस कंडीशंस के लेवल पर लेकर आए हैं कि यहाँ पर आप बिल्कुल स्लिम एंड फिट रही है, और उसी के कारण वो एक तरह से ठीक है, लेकिन हमारे जैसे जो डेली लाइफ वर्कर्स हैं उन लोगों के लिए बहुत डेंजरस है, क्योंकि हमारे पास काम करने की शक्ति भी नहीं मिलेगी दोस्तों, क्योंकि हमें काम करना है, वो लोग काम नहीं करते हैं।
उनके यहाँ दस दस नौकर रहते हैं, खाना बनाना, कपड़े धोना, वो केवल नहाना, खाना पीना और सोने का काम करते हैं, बाकी कुछ नहीं करते हैं। इसीलिए दोस्तों उनमें प्रॉब्लम्स होती है। हम लोगों में प्रॉब्लम्स नहीं होती क्योंकि हम वर्क इतना करते हैं, आसानी के साथ एडजस्टेबल हो जाते हैं दोस्तों। इसीलिए याद रखिएगा, हमारे में से बहुत सारे लोग वेट बढ़ ना जाए, बस ये चिंता में भूले रहते हैं और इसी कारण से क्या करते हैं, वो एनोरेक्सिया में ही रहते हैं, ठीक है। हम काफी गहराई से वेट को मेंटेन करने की कोशिश करते हैं, लेकिन याद रखिएगा रोटी छोड़ने से कोई वेट न बढ़ता है न घटता है। याद रखिएगा भोजन जरूरी है, अगर भोजन नहीं करा आप उसके साथ थोड़ी एक्सरसाइज कर लीजिए, आप जरूरी है मीठा बंद कर दीजिए, आपका वेट नहीं बढ़ेगा, ठीक है। बहुत सारे कंसिडरेशन है, हम डॉक्टर्स हैं और हमें डॉक्टर्स होने के नाते हमें सारी चीजें पता होना चाहिए, इसीलिए हमें यहाँ पर डाइटिंग के बारे में सोचना है। पूरे दिन हम भोजन और हमारी बॉडी के बारे में पूरे दिन सोचते हैं और इसी कारण से हम दोस्तों और फैमिली के साथ कम समय बिताने लग जाते हैं, ठीक है, एकदम एकांतवासी हो जाते हैं। और इसी कारण से दोस्तों जितनी भी एक्टिविटीज होती है उन एक्टिविटीज को भी हम कम करने लगते हैं, ठीक है, हम <clears throat> केवल सोचने लगते हैं और वहां पर रेस्ट करने लगते हैं। हमारा जीवन जो होता है ना दयाहीन, बिल्कुल पतले होने के पीछे पड़ जाता है और इंटेंस वेट लॉस कर लेता है। लेकिन दोस्तों ये इंटेंस वेट लॉस आपकी बॉडी के बहुत सारे इंटरनल स्ट्रक्चर के लेवल पर भी होता है, ठीक है। अब इंटरनल स्ट्रक्चर में जो फैट का डिपोजिशन होता था, जो एनर्जी लेवल मेंटेन होता था, जिसके कारण वो अपना काम स्वयं कर पाता था, अपने को बहुत सारे एक्सटर्नल प्रेशर या इंटरनल प्रेशर से बचा पाता था, क्या वो कर पाएगा? नहीं कर पाएगा। और इसी कारण से बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस वहां पर डेवलप होते हैं। किंतु कोई बात नहीं, हम कितने पतले हो जाए उसके भी पर्याप्त वहां पर कोई पर्याय नहीं मिल-, मिलता है दोस्तों। लेकिन क्या होता है, स्वयं को ठीक दिखना, स्वयं को बिल्कुल स्लिम एंड फिट देखना केवल एक मकसद होता है। लेकिन दोस्तों ये बहुत डेंजरस होता है। क्यों? पेशेंट स्वयं को भूखा रखने के द्वारा, ज्यादा एक्सेसिव एक्सरसाइज, एक्सरसाइज करने के द्वारा या बहुत बार लैक्सेटिव का उपयोग करता है दोस्तों। लैक्सेटिव का उपयोग क्यों करता है पता है आपको? वेट लॉस करवाने की कोशिश के लिए। उसका ये मानना होता है कि मैंने लैक्सेटिव खाया तो बहुत ज्यादा दस्त होंगे और दस्त होने से मेरी बॉडी में जितना वेस्ट मटेरियल जमा है वो सारा निकल जाएगा। लेकिन उसे नहीं पता, उसका डाइजेशन तो पहले से करेक्ट था। मैं जबरदस्ती अगर लैक्सेटिव ले रहा हूं तो इंटेस्टाइन के फंक्शंस को डैमेज कर रहा है वो। और यही कारण है दोस्तों, अपना वेट बढ़ जाने के भय से ये हमारी बॉडी में कैसा लगेगा, ये वेट बढ़ जाएगा, तो बस यही सोचा करता है। और खाने के समय में भी बहुत ज्यादा स्ट्रेस में रहता है कि मैं ये खाऊं नहीं खाऊं, खाऊं नहीं खाऊं, इसीलिए फूड खाएं या क्या कम खाएं क्या ज्यादा खाएं, इसी बारे में सोचता रहता है। तो उसे इससे कोई मतलब नहीं होता है कि वो जो खा रहा है वो सेल्फ डिस्ट्रक्टिव भी हो सकता है, उसको स्वयं को डिस्ट्रक्ट कर सकता है दोस्तों। इसीलिए तो बस आशा रहती है कि वेट ना बढ़े, बस वो एक ही चीज सोचता है, मैं ये खाया हूं मेरा वेट ना बढ़े।
ट्रीटमेंट अगर आप इस कंडीशन में करते हैं ना तो स्वयं की मदद और सपोर्ट के साथ साथ हमें एनोरेक्सिया नर्वोसा को होल्ड करना, उसको ब्रेक करना ज़रूरी होता है। ठीक है? हमें वास्तविक बॉडी का जो डेवलपमेंट होता है, जो इमेज होती है हमारी बॉडी के लेवल पर, हम हेल्थ को बैलेंस करके उसको डेवलप कर सकते हैं दोस्तों। यदि कोई कमज़ोर है, हम उसको बैलेंस कर सकते हैं। ये फार्मूला बहुत ऑथेंटिक है। मैक्सिमम केसेस में मैंने दिया है। ठीक है? <coughs> जब कोई व्यक्ति कहता है कि मुझे बहुत ज़्यादा वीकनेस की कंडीशन डेवलप हो रही है, तब हमें S one A one W का ही प्रोटोकॉल देना चाहिए, क्योंकि ये पावर होता है, शक्तिवर्धक होता है, भूख को खोल देता है, जनरेशन को डेवलप कर देता है, इसीलिए इसका उपयोग ज़्यादा करना चाहिए। लेकिन अब आप जो कॉजेस के लेवल पर आते हो कि भाई एनोरेक्सिया नर्वोसा के कॉजेस क्या है, एनोरेक्सिया के स्पेशल कॉज को पहचानना बहुत मुश्किल होता है दोस्तों। लेकिन एक्सपर्ट ऐसा मानते हैं कि एनोरेक्सिया कई एक्सपेरिमेंटल फैक्टर के कॉम्बिनेशन और जेनेटिक्स की वजह से वहाँ पर डेवलप होता है। यानी स्टडी करने पर यह पाया गया है कि जो एनोरेक्सिया डेवलप होता है उसके कई संभव कारण आपको मिल सकते हैं। हर पेशेंट के अकॉर्डिंग आपको डिफरेंट मिलेगा, ठीक है। जैसे पर्सनालिटी, कोई व्यक्ति कहता है नहीं साहब मेरी पर्सनालिटी में ओबिसिटी दिख रही है, ठीक है, आप डॉक्टर्स हैं दोस्तों, उसको समझाइए हाइट, वेट और आपके डेवलपमेंट के हिसाब से आपका जो है वहाँ पर पूरा अकॉर्डिंग्स देखने को मिलता है। यानी एक फीट हाइट है तो 12 किलो वज़न निश्चित होना चाहिए, एक आध किलो कम ज़्यादा हो चलेगा, लेकिन एक फीट पे 12 किलो वज़न होना चाहिए, ठीक है, पहली बात। दूसरी बात, जब वो यंगर पीरियड में रहता है, यही तो वो समय होता है, बचपन का खाया बुढ़ापे में काम होता है, गलत नहीं कहा जाता है। अगर आप इसी समय अपने आप को डैमेज कर रहे हो, भविष्य क्या है आपका पता है, आप दिख रहा है आपके चेहरे पे दिख रहा है, ठीक है। इसीलिए कई बार क्या होता है, <clears throat> जेनेटिक्स होता है, यानी एक व्यक्ति अगर आपको नजर आता है, वो व्यक्ति उसके फैमिली बैकग्राउंड के लेवल पर जाओगे आप, वो मोटा है तो वो मोटा होता चला जाएगा, ठीक है, एक पतला है तो वो पतला होता वैसा वैसा ग्रोथ करेगा। बहुत कम ऐसी कंडीशन होती है कि वो अपने एटमॉस्फेयर को और जेनेटिक इनहेरिटेंस से बाहर आ पाता है, बहुत कम होता है। इसीलिए यहाँ पर इन्वायरमेंटल बायोकेमिस्ट्री भी बहुत इंपॉर्टेंट होता है, यानी आप कैसे अपने आप को बायोलॉजिकल क्लॉक के लेवल पर मेंटेन कर रहे हो, कब सो रहे हो, कब उठ रहे हो, कब बैठ रहे हो, कब खाना खा रहे हो, ये सबसे बेस्ट अप्रोच होता है आपको किसी पेशेंट को अगर क्रॉनिक ऑटोइम्यून डिसीज के लेवल पर अगर कोई पेशेंट को डेवलप हुआ, मैंने अभी तीन केसेस को डील किया है, तीनों के तीनों ऑटोइम्यून डिसीज के लेवल पर एक साल डेढ़ साल के लगभग स्वयं के द्वारा केवल मॉनिटरिंग करने के माध्यम से ही विदाउट एनी इलेक्ट्रोहोम्योपैथ रेमेडीज वहाँ पर मैंने ठीक किया है दोस्तों। स्टार्टिंग के दो तीन महीने मैंने जरूर मेडिकेशन किया था, उसके बाद में मैंने उनका मेडिकेशन बंद कर दिया, मैं किस चीज के लिए दूँ। उसके बाद मैंने गाइड किया उनको और गाइड करके डाइटिशियन के लेवल पर मैंने गाइड करके उनको दोस्तों सुपर क्वालिटी का बॉडी उनको दे दिया है। आज वो परफेक्ट है, जितना उनको खाना उतना ही खाते हैं, बाहर का नहीं खाते हैं, चाय का प्रयोग नहीं करते, शक्कर नहीं खाते, नमक नहीं खाते, नमक खाते हैं, सेंधा नमक खाते हैं। आज उनकी बॉडी परफेक्ट हो चुकी है दोस्तों। और कहते हैं कि यार जो मिला है वाकई में एक होम्योपैथ डॉक्टर, एक इलेक्ट्रोहोम्योपैथ डॉक्टर और एक मॉडर्न साइंस का डॉक्टर बहुत डिफरेंट होता है। वो लोग जहाँ सोचना बंद करते हैं, हम लोग वहाँ से सोचना शुरू करते हैं। इसलिए अपने आप को अपडेट करते रहिए, आप बहुत पॉजिटिव जाएँगे दोस्तों, ठीक है? तो ये छोटी छोटी चीज़ें होती है। सभी प्रकार के आप साइकोलॉजिकल बात कर लो, इमोशनल हेल्थ स्टेटस देख लो, ये बहुत इंपॉर्टेंट कॉज होते हैं। यदि आपका इमोशनल हेल्थ स्टेटस बहुत डेंजरस है ना, तो आप क्या करते हो, गुस्सा करते हो, और जब गुस्सा करा मुझे नहीं खाना, गुस्सा कर लिया, आप देखो वो एनोरेक्सिया नर्वोसा के लेवल पर ही डेवलप होता है। इसलिए यदि कोई रिस्क फैक्टर है तो वो आपको दोस्तों निश्चित नहीं बताता कि यही कारण वहाँ पर दोस्तों एनोरेक्सिया नर्वोसा को डेवलप करता है। कई फैक्टर अकॉर्डिंग एक एक करके सारे कंट्रीब्यूट करते हैं, तब आपको ईटिंग डिसऑर्डर डेवलप होता है, एकाएक नहीं होता है दोस्तों। हालाँकि जब इनमें से ज़्यादा फैक्टर शामिल होते हैं जिस पेशेंट में, तो दोस्तों आप मान के चलिएगा एनोरेक्सिया के कारण वहाँ पर डेवलप होता है। यदि बहुत हद तक आप जाएँगे वहाँ पर ईटिंग डिसऑर्डर डेवलप होगा ही। यानी आपने ईटिंग डिसऑर्डर को डेवलप कर लिया है तो मान के चलिएगा एनोरेक्सिया नर्वोसा आपको डेवलप हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। इसीलिए दो कंडीशन, यहाँ बी जो है ये ब्लड सर्कुलेशन बढ़ाता है, लेकिन अगर वहाँ पर आपको लग रहा है कि ग्लैंडुलर सिक्रेशन कम न कहीं ना कहीं कम ज़्यादा हो रहा है, आपको आरी का प्रयोग करना है। आप सीधा आरी का प्रयोग कीजिएगा दोस्तों, इन बताऊँगा मैं आपको भी। जब आप सिम्टम्स पे जाएँगे, आप पेशेंट आया आपके पास, पेशेंट बोल रहा है कि साहब मुझे बहुत सारी प्रॉब्लम्स हो रही है, मुझे बॉडी एक हो रहा है, मुझे बहुत ज्यादा कमजोरी लगती है, मुझे खाने में बहुत इच्छा ही नहीं होती मैं खाऊं क्या नहीं खाऊं, ठीक है। अगर ये सारा कंडीशन आपको नजर आ रहा है ना, पेशेंट बोलता है एनोरेक्सिया नर्वोसा के जब फिजिकल साइन और सिम्टम आप देखोगे ना, आप देखो उसमें स्टार्वेशन होता है, यानी भूखा, ठीक है। स्टार्वेशन से रिलेटेड सारे सिस्टम नजर आएँगे आपको सिम्टम के रूप में, किंतु इस डिसऑर्डर में इमोशनल और बिहेवियरल के इश्यूज को भी शामिल किया जाना चाहिए कि कहीं ना कहीं किसी ने मजाक उड़ाया हो, किसी ने उसको कुछ बोला हो, बहुत मोटे लग रहे हो, क्या बात है, खूब खाते हो, ये जो होता है ना माइंड अपने क्लिक कर लेता है ब्रेन में कि नहीं मुझे तो अब पतला होना है, ठीक है। और यही कारण है दोस्तों जितने भी अवास्तविक सोच से संबंधित यानी बॉडी वेट से रिलेटेड उसको जितना भी भय और फियर डेवलप हो जाता है, वो सबसे बेस्ट कारण वहाँ पर नजर आता है। उसको ये लगता है मैं मोटा हो जाऊँगा, मेरा वेट गेन हो जाएगा, सारे लोग मुझे टोकते रहते हैं, ये सारे सिम्टम्स वहाँ पर वो बताएगा कि मुझे ऐसा फीलिंग होता है। जब वो <clears throat> फिजिकल और साइन और सिम्टम आप देखोगे, सबसे पहले वेट लॉस बताएगा, ठीक है। इसके कारण एबनॉर्मल ब्लड काउंट्स बताएगा। जब आप सीबीसी टेस्ट करा लोगे ना, आप देखो एबनॉर्मल ब्लड काउंट देखने को मिल जाएगा। फटिग, पेशेंट फटिग के सिम्टम बताएगा। इंसोम्निया, नींद नहीं आती साहब। डिजीनेस, ठीक है, फेंटिंग, डिजीनेस, व्याकुलता, फेंटिंग यानी कभी भी बेहोश हो जाता है, चक्कर आ जाते हैं, आंखों के सामने तारे आकर वहीं के वहीं रिंग करके बैठ जाता है, फिंगर का ब्लूइश डिस्कलरेशन हो जाना, फिंगर का जो है नेल पे ब्लूइश डिस्कलरेशन हो जाना, बालों का पतला पड़ जाना, टूट कर झड़ जाना। अब याद रखिएगा ये सिम्टम्स बता रहे हैं कि जब भी किसी महिला के या जेंट्स के बाल झड़ते हैं, इसका मतलब उसको जो न्यूट्रिशन की जरूरत है न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा। ठीक है, अगर न्यूट्रिशन नहीं मिल रहा तो क्या करोगे आप, न्यूट्रिशन दोगे ना। अगर आपने जनरल टॉनिक नेचुरल टॉनिक दे दिया तो कितना बढ़िया रिजल्ट मिलेगा, आप चेक कर लीजिएगा दोस्तों। ठीक है, इसीलिए दोस्तों इंसोम्निया, डिजीनेस, फैंटिंग, फिंगर्स का ब्लूइश डिस्कलरेशन, बालों का पतला होना, टूटकर झड़ जाना, मुलायम हो जाना, सॉफ्ट हो जाना, हेयर पूरी बॉडी को कवर किए रहता है दोस्तों। इसीलिए आप देखो महिलाओं में अगर ऐसी कंडीशन होगी मेंस्ट्रुएशन प्रभावित होगा, एब्सेंस हो जाएगा, कई बार कॉन्स्टिपेशन हो जाएगा, ड्राई या येलोइश स्किन एकदम पीला पड़ जाएगी लेडीज, जैसे जिसको देखकर आप डायरेक्ट बोल दोगे कि अरे यार ये तो एनीमिक है। ठीक है, इंटॉलरेंस ऑफ कोल्ड, कोल्ड जब मेटाबॉलिज्म ही नहीं हो रहा, मेटाबॉलिज्म डाउन हो रहा, तो जैसे हाइपोथायरॉइडिज्म होता है, मैं बताऊंगा आपको, हाइपोथायरॉइडिज्म में जैसा होता है कि बिल्कुल ठंड लगती है पेशेंट को, वही कंडीशन यहाँ पर डेवलप होती है दोस्तों। यही कारण है इरेगुलर हार्ट रिदम होती है, बिल्कुल इरेगुलर हार्ट रिदम होगी, लो ब्लड प्रेशर के लेवल पर चले जाएगा, डिहाइड्रेशन के लेवल पर चले जाएगा, ओस्टियोपोरोसिस के लेवल पर चले जाएगा, swelling of arms and legs, arms और लेग्स के लेवल पर स्वेलिंग में चला जाएगा, इसीलिए एनोरेक्सिया नर्वोसा डेवलप होता है। यही कारण है दोस्तों ये बहुत कॉम्प्लिकेटेड कंडीशंस होती है, लेकिन बहुत इंपॉर्टेंट रूल्स और रेगुलेशन को डेवलप करती है दोस्तों। आपको याद रखना है, ये आपके टेबल प्रैक्टिस में चार चांद लगाएगा अगर आपको ये बारीकियां पता होगी दोस्तों। जब आप इन्वेस्टिगेशन कराते हो कि भाई चलो आप एनोरेक्सिया को डायग्नोसिस करना है दोस्तों, तो ऐसी कोई सिंगल टेस्ट होती ही नहीं जो इतनी बड़ी डिसीज को आपको डायग्नोस कर लेगा। पूरी बॉडी के फिजिकल और मेंटल इफेक्टनेस को हिस्ट्री लेना बहुत जरूरी है दोस्तों। Emotional health, present and past, उसको कोई प्रॉब्लम तो डेवलप नहीं होती, वो देखिए। Heart, lungs, blood pressure, weight, mouth, skin, hair problem के साथ माल न्यूट्रिशन को चेक करिए, ये सब आपको देखने को मिलेगा। ईटिंग हैबिट्स को देखिए, <clears throat> हेल्थ से रिलेटेड क्वेश्चनिंग करिए, उसका पर्सनल आपको उसको पूरी काउंसलिंग करना पड़ेगा, डिप्रेशन एंजाइटी को चेक करना पड़ेगा। आप केवल ब्लड टेस्ट से माल न्यूट्रिशन पता लगा सकते हो, एक्सरे से पता लगा सकते हो कि माल न्यूट्रिशन है तो वहां पर कितनी बोन वीक हो चुकी है, बॉडी कितनी कमजोर हो चुकी है, यानी ओस्टियोपीनिया तो नहीं हुआ। ठीक है, ये कंडीशन आप डिटेक्ट कर चुके हो, बाकी कोई भी कंडीशन आप वहां पर डिटेक्ट नहीं कर सकते हो। ये आपका केवल नॉलेज होगा, जो नॉलेज आपको अपडेट करके बताएगा कि इसको एनोरेक्सिया नर्वोसा है और वहां पर कॉम्प्लिकेशंस किस किस ऑर्गन पे किस किस लेवल पर डेवलप हो रहा है, ये चीज आपको टेबल प्रैक्टिस में देखने को मिलेगी। और यही कारण है ये सारी कंडीशन टेबल प्रैक्टिस में यूटिलाइज कर सकते हो दोस्तों। तो ये था एनोरेक्सिया नर्वोसा। अब प्रोटोकॉल सिलेक्ट कीजिए आप।
जब मैंने यहाँ पर इसीलिए केवल बी लिखा था ताकि मैं आपको समझा पाऊँ, ठीक है। यहाँ पर आपको हमेशा याद रखना है, बी तो उस केस में देना जहाँ पर ब्लड सर्कुलेशन ही कम हो गया, एनीमिया की कंडीशन हो गई, ठीक है। ऐसे में जनरल टॉनिक डी फोर और S two C fifteen B दोगे तो बहुत अच्छे से काम करेगा, ब्लड सर्कुलेशन को बढ़ाएगा। लेकिन न्यूट्रिशन अगर बहुत ज्यादा रिवर्स कर रहा है, बहुत कम है, आपको भूख बढ़ाने की जरूरत है, क्या करोगे आप? आप आरई का प्रयोग करोगे। S two C fifteen R E का प्रयोग किया, पूरी बॉडी के ग्लैंडुलर सिस्टम स्टिमुलेट हो जाएँगे, स्टमक तक स्टिमुलेट हो जाएगा, गैस्ट्रिक जूस का प्रॉपर सिक्रेशन बढ़ा देगा। जब यहाँ पर ये कंडीशन होगी दोस्तों तो आप सोच लीजिएगा कितनी भूख खुलेगी। एनोरेक्सिया नर्वोसा में वो लोग भूख को मार रहे हैं, हम भूख को बढ़ा रहे हैं, इसलिए ये प्रोटोकॉल बहुत बढ़िया काम करेगा। आप चाहो तो बी आर ई दोनों दे सकते हो, लेकिन जहाँ तक है S two C fifteen R E का प्रयोग बहुत ब्रिलियंट रिजल्ट देता है दोस्तों, क्योंकि ये ग्लैंडुलर अप्रोच में आता है। दूसरी बात, जब आप नेचुरल टॉनिक देंगे डी फोर में, तो नेचुरल टॉनिक डी फोर में देने के बाद सी टेन वर वन डब्ल्यू, याद रखिएगा यहाँ वाई नहीं लगाना, <clears throat> वाई लगाएँगे तो ऑलरेडी वो खा नहीं रही है और ज्यादा दस्त हो जाएँगे, ठीक है। हमें यहाँ पर डब्ल्यू लगाना, न्यूट्रल करना है। सी टेन वर वन डब्ल्यू आपने लगा दिया, आप पूरे इंटेस्टाइन में जो गुड और बैड बैक्टीरिया जो है उसको न्यूट्रल कर रहे हो आप, ठीक है। याद रखना, अगर आपको बैड बैक्टीरिया ज्यादा नजर आ रहा है, वाई दे दो, C ten var one Y add करके दे दो आप डी फोर में, ठीक है। वो क्या करेगा, सारा वहाँ से C ten var one Y निकाल देगा, जितने बैड बैक्टीरिया हैं परगेशन करके उनको धीरे धीरे वहाँ से बाहर निकालता है। लेकिन अगर C ten var one W दे दिया, न्यूट्रलाइज कर देगा, न्यूट्रलाइज करेगा तो जबरदस्त भूख खुलेगी दोस्तों, याद रखिएगा इस बात को, क्योंकि ये जो बैक्टीरिया होते हैं बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं, ये वहाँ पर जाकर पूरा फर्मेंटेशन की प्रोसेस करते हैं और फर्मेंटेशन के प्रोसेस के कारण जो भी खाना खाया उसको फटाक से वहाँ पर दोस्तों डाइजेशन में लाते हैं और डाइजेशन में तुरंत न्यूट्रिशन के एब्जॉर्प्शन में सबसे बड़ा रोल अदा करते हैं। दूसरी बात, A two F two C five four two Y W, ये आपको यहाँ पर यूज करना है दोस्तों। स्प्रे आप हंड्रेड एम एल लीजिए डिस्टिल वाटर, उसमें 95 एम एल रख लीजिए, 5 एम एल ग्लिसरीन मिला लीजिए, ये हो गया हंड्रेड एम एल। उसमें ten drop each A two F two C five four two Y W E, पाँच, दस दस ड्रॉप सब डाल लीजिए, अच्छे से 105 बार स्ट्रोक करिए, ये तैयार एब्डोमन स्प्रे। आप पूरे एब्डोमन के लेवल पर इसका स्प्रे कराइए, ठीक है। ये नॉर्मल एक्टिविटी को मेंटेन करेगा, भूख को खोलेगा और जितने भी डाइजेस्टिव डिसऑर्डर्स है उसको दूर करेगा। साथ में आपको स्टमक पर, स्पेशली स्टमक रीजन में डब्ल्यू का अप्लाई कराना, लगातार आप डब्ल्यू को अप्लाई कराते रहिए, देखिए आप, आप रिजल्ट बताइएगा मुझे केवल डी फोर को अप्लाई कराने से, ठीक है। जब सिंथेसिस सेकंड डायल्यूशन और डब्ल्यू आर ई का यूज करते हो, अब आप सोच जाओ, मैंने इसीलिए यहाँ पर आर ई का प्रयोग उस समय यहाँ नहीं बताया आपको। यदि आप सिंथेसिस सेकंड और डब्ल्यू आर ई का प्रयोग करना चाहते हैं तो यहाँ आर ई न करके S two C fifteen B ही कीजिए।
ठीक है? लेकिन अगर आप सिंथेसिस सेकंड डब्ल्यू आर का प्रयोग करते हैं, आप देखिएगा ये गोल्डन ड्रॉप है, संजीवनी नाम इसीलिए नहीं रखा डॉक्टर ए के सिंह ने। ये बहुत ही क्वालिटी का प्रोडक्ट है दोस्तों। सिंथेसिस सेकंड और डब्ल्यू आर का प्रयोग आप खुद बना सकते हो सिंथेसिस को, वहाँ पर आप उसको यूज़ कर सकते हो, कोई बड़ी बात नहीं। S one A one F one वर वन ठीक है? सी वन जितने वन वन है आपके इलेक्ट्रोहोम्योपैथ में सबको लिया गया है और वहाँ पर उसको प्रिपेयर किया गया। कई लोग यहाँ पर ए वन का जगह ई थ्री यूज़ करने लग गए, कई लोग पी वन के जगह P three P two use करने लग गए। सिंथेसिस के महत्व को ही खत्म कर दिया उन्होंने, इसलिए मैं वो नहीं मानता हूँ। मैं यहाँ पर मेरे पास जो ओल्डर साहित्य है, ओल्डर साहित्य के अकॉर्डिंग मैं चलता हूँ और मुझे वो उसी के रिज़ल्ट बहुत अच्छे मिले, तो मैंने नए के प्रयोग कभी नहीं किया दोस्तों। <clears throat> आर ई और वाई याद रखिएगा, डी फोर में आपको अप्लाई कराना है। पाँच, छह, सात, सत्रह एंड अठारह, ये पाँच पॉइंट्स होते हैं। इन पाँच पॉइंट्स के ऊपर आपको अप्लाई कराना है। अगर आपने अप्लाई कराना शुरू कर दिया, रिज़ल्ट देख लीजिएगा, जो बैलेंस होता है बॉडी का तुरंत स्टिमुलेट हो जाएगा, हार्मोनल एज यूजुअल नर्वाइन दोनों लेवल, क्योंकि our body partly control by nervous system and partly by hormonal system. ये दो सिस्टम होते हैं जिनके अकॉर्डिंग आपका बॉडी का वर्क होता है और ये वर्क आप यहाँ पर कर रहे हो दोस्तों, याद रखिएगा। <clears throat> इतना आपने करा, लेकिन पेशेंट को उस कंडीशन से तुरंत उभारना है। एस वन का वन थाउज़ेंड या टेन थाउज़ेंड तीन डोज। जैसे ही पेशेंट आपके पास स्टेबल प्रैक्टिस में आता है, सबसे पहले उसे कहिए आप तुरंत ये मैं जो गोलियाँ दे रहा हूँ आपको, ये गोलियाँ अभी आप लीजिए, एक घंटे बाद दूसरा डोज लीजिए, एक घंटे बाद तीसरा, तीन डोज डायरेक्टली स्टार्टिंग दे दीजिए। क्या होगा? पहले बात, जितनी भी उसकी गंदगी है बॉडी की, ठीक है, वो रिड्यूस होना शुरू होगी। दूसरी बात, चूँकि आपने नर्वाइन फैक्टर दे दिया, सीधे नर्व को कंट्रोल करने की कोशिश किया, आप देखिएगा तुरंत एनोरेक्सिया में क्या होता है, उसने क्या करा, अरुचि डेवलप करी, खाने के प्रति उसकी अरुचि डेवलप हुई। लेकिन जैसे एस वन वन थाउज़ेंड दिया जाएगा, सीधे ब्रेन पे काम करके ऑटोनोमिक नर्वस सिस्टम को स्टिमुलेट करेगा, स्टिमुलेट करके वहाँ से भूख को बढ़ाएगा। और जैसे भूख खुलना शुरू होगी, दस्त साफ होंगे, भूख खुलना शुरू होगी ना, ऑटोमेटिकली अंदर से जब ये प्रोटोकॉल्स के साथ न्यूट्रिशन बढ़ाओगे आप, सिक्रेशन बढ़ाओगे, ऑटोमेटिक आपको एक महीने तक असर रहता है तीन डोज का, एक महीने तक। आप सोच लीजिएगा, हमें बार बार रिपीट नहीं करना, केवल एक बार एक महीने में देना है। आपने तीन डोज दे दिया, आप देखेंगे एक महीने बाद पेशेंट आता है, बोलता है साहब आपके इन प्रोटोकॉल से और आपने जो वो तीन गोलियाँ दी थी दस दस ग्लोबल्स, उसके बाद हमने ये देखा कि हमारी बॉडी में स्ट्रेंथ आना शुरू हुआ, ताकत आना शुरू हुआ, हमें ऐसा लगने लगा कि हमारी भूख खुल रही है। और जैसे जैसे भूख खुलती है, न्यूट्रिशन मिलता है, वैसे वैसे आपकी बॉडी में वर्क शुरू हो जाता है। और वर्क जब शुरू हो जाएगा तो आपको समझना है दोस्तों, कोई टेक्निक्स नहीं है, आपका मेडिसिन तुरंत काम करती है। ब्लड सर्कुलेशन, ब्लड और लिम्फ जो जान होता है हमारी बॉडी के, उस पर काम करती है। इसलिए आप कॉन्फिडेंट हो जाओ, आपको केवल ब्लड और लिम्फ को समझना है, सेल और टिश्यू को समझना है। कोई ऑर्गन, कोई भी डिसीज उससे अछूता नहीं है, क्योंकि डिसीज होगी तो सेल में ही होगी, टिश्यू में ही होगी, ब्लड और लिम्फ में ही होगी, आपके ऑर्गन में नहीं होगी। एकाएक ऑर्गन में कोई डिसीज डेवलप नहीं होती, ब्लड और लिम्फ वायलेट होगा तभी जाकर वहां पर दोस्तों डिसीज डेवलप होती है। And that is the science of electrohomeopathy. ठीक है, मोस्ट वेलकम दोस्तों, आज से हम हमारा साइंस शुरू करते हैं। <clears throat> जब आप किसी साइंस की स्टडी करते हो, आपको सारी चीजें पता होना चाहिए दोस्तों। मैं जो आज आपको बताने जा रहा हूं, कुछ समय आपको बोर करूंगा दोस्तों, दो या तीन दिन लगेंगे आपको सेल को समझने में, लेकिन मैं आपको गारंटी से बोलता हूं दोस्तों, अगर आपने इस सेल के लेवल को समझ लिया ना, आप मुझे जिंदगी भर याद रखोगे। क्योंकि मैं जब से पढ़ाना शुरू किया हूं तब से काफी लोगों ने कोचिंग क्लास में सेल टिश्यू पढ़ाना शुरू कर दिया। इसके पहले कहाँ गए थे आप लोग? हम लोगों की जिंदगी बर्बाद हो गई है, पच्चीस पच्चीस साल, तीस तीस साल हमने प्रैक्टिस करने के बाद में वो सीखा है। आप लोगों को सीधा मक्खन दिया जा रहा है। <clears throat> आज आप क्या करना चाहते हो, आप यहां से शुरू करेंगे दोस्तों। जब भी कभी किसी बॉडी को आप देखोगे, आपका दिमाग सेल से शुरू होना चाहिए। आपको ये लगना चाहिए किसी के बाद, भैया आपको सिंपल सा पता है यार, आपको टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ये सेल है, कौन सी? ओवम, ठीक है, ओवम यानी लेडीज जब मेंस्ट्रुएट करती है और मेंस्ट्रुएट करने के चौदहवें दिन, बारह से सोलह दिन के बीच में ओवम निकलता है, उसको हम क्या बोलते हैं? सेल। ये स्पर्म, ये क्या है? ये भी सेल, ठीक है। तो जीवन जब मिल रहा है, ये दो सेल मिलकर बनाया जाइगोट। क्या इसको सेल बोलोगे आप? ये मल्टीपल सेल के लेवल पर जाएगा। यहां पर ब्लास्टुला, गैस्टुला, डिफरेंट स्टेजेस हम पढ़ेंगे आगे, कई स्टेजेस के लेवल पर आया। तो मेन तो सेल यही है। ये सेल आपस में मिलकर क्या बना रही है? टिश्यू बना रही है, ठीक है। ऐसे कई टिश्यू मिलकर क्या बन रहे हैं? ऑर्गन बन रहे हैं। ऑर्गन जब मिल रहा है तो क्या बन रहा है? सिस्टम बन रहा है। और सिस्टम मिल रहा है तो आप खड़े हैं ना सामने, बॉडी है। क्या सबूत है आप जिंदा हैं? बताइए आप।
क्या सबूत है ज़िंदा? अरे सिंपल सा है, हम खा रहे हैं, हम देख रहे हैं, हम सुन रहे हैं, हम मूवमेंट कर रहे हैं, हम लेटरिन कर रहे हैं, हम दस्त कर रहे हैं, हमारा पानी के प्रोसेस से यूरिनेशन हो रहा है, हमारी बॉडी का डेवलपमेंट हो रहा है, ये सबूत है हम ज़िंदा है। लेकिन ये क्यों हो रहा है? आपकी बॉडी में क्या हो रहा है, कैसे हो रहा है, आप उसको कैसे जानने की कोशिश करेंगे? ये सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है दोस्तों। यानी आपको यहाँ जानना पड़ेगा कि सेल क्या है, कैसे काम करती है, तभी आप मेडिसिन के लेवल पर काम करा सकते हो। यहाँ पर मैं वो बारीकी बताने वाला हूँ सब्जेक्ट के अकॉर्डिंग थोड़ा थोड़ा करके जब काम किया जाता है तो बहुत परफेक्ट काम होता है। आप जब सेल को पढ़ोगे और सेल के फ़ंक्शन जानने के बाद आपको ये पता लग जाएगा इस पर मेरी ये मेडिसिन काम कर रही है। अगर मैं कह रहा हूँ S one A one W E शक्तिवर्धक है, तो आप मुझे ये बता दो सेल के लेवल पर पावर कौन जनरेट करता है? S one A one W E. मैंने कहा कि ये शक्तिवर्धक है, लेकिन मैंने कहा S one A one R E ये एनर्जेटिक है। अब मुझे बताओ दोनों में डिफरेंस है। S one A one W E power generate करता है, आपकी बॉडी की स्ट्रेंथ बनाता है, लेकिन एनर्जी जनरेट नहीं करता। ठीक है, S one A one R E energy generate करता है। क्यों? अभी मैंने बताया आपको बी की जगह आर ई यूज करना, क्यों बताया आपको? कॉन्सेप्ट पर जाइए दोस्तों, इसलिए बताया आपको वहाँ पर किसी भी जगह पर फ्लूइड के सिक्रेशन के बाद में उस फ्लूइड के सिक्रेशन से एनर्जी के लेवल को डेवलप करना पड़ेगा। वो कैसे? वो बारीक क्या समझ दो, आपको बहुत काम आने वाली है यहाँ पर दोस्तों। ये सेल है, आपकी बॉडी में किसी आर्गन की सेल है, इस सेल में ऐसी बहुत सारी सेल्स आपस में मिलकर कंट्रीब्यूट किए हुई है। ठीक है, इनके बीच में जो फ्लूइड पाया जाएगा इंटर, इनके बीच में इंटर सेल्यूलर, और यहाँ बाहर ये फ्लूइड है, ये कहलाएगा एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड, करेक्ट। ये ब्लड वेसल्स गई है, ये इनको न्यूट्रिशन की सप्लाई करती है। ठीक है, आप जब किसी लेवल पर किसी मेडिसिन का प्रयोग करते हो, ठीक है, आप जब यहाँ पर किसी मेडिसिन का प्रयोग करते हो तो आप जब स्क्रोफ्लोसो ग्रुप के मेडिसिन दे रहे हो, आप यहाँ पर आपने दिया तो लिम्फ का प्रोडक्शन होना, आपने खाना खाया, खाना खाने के बाद आपके ग्लैंड से ग्लैंडुलर सिक्रेशन हुआ, उस ग्लैंडुलर सिक्रेशन से जितना भी एडॉप्टेशन हो रहा है लिम्फ के रूप में, वो लैक्टियल्स के माध्यम से लिम्फ जो होता है दोस्तों वहाँ पर प्रवेश कर जाए। यानी लिम्फ के प्रोडक्शन तक का काम किसका? स्क्रोफ्लोसो ग्रुप का। यानी यहाँ से जो न्यूट्रिशन पहुंचाना है, ऑक्सीजन न्यूट्रिशन जो पहुंचाना है, यहाँ पर बनाने तक का काम जो होता है स्क्रोफ्लोसो का। ठीक है, वहाँ से स्क्रोफ्लोसो मदद लेता है किससे?
एंजाइटी को ग्रुप ब्लड से A one A two A three यदि आर्टरी से ब्लड पहुंचाना ए वन वीनस ब्लड को यहाँ से हटाना ए टू लेकिन दोनों का काम कराना A three S one A three ठीक है, ये जनरल टॉनिक का काम बता रहा हूँ नेचुरल टॉनिक का काम बता रहा हूँ, कैसे काम करता है, और ये काम बता रहा हूँ कैसे इसको आप सपोर्ट करोगे। जब यहाँ पर न्यूट्रिशन आ रहा है, आप सेल की तरफ़ भेज रहे हो, सेल के अंदर मेटाबॉलिक प्रोसेस हो रही है, और यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड वेस्ट प्रोडक्ट बन रहा है, ये बाहर जा रहा है वीनस चैनल से, ये वीनस पार्ट है, ये आर्टेरियल पार्ट है, ठीक है। आप यहाँ एस वन उपयोग कर रहे हो, यहाँ ए थ्री उपयोग कर रहे हो, यहाँ पर आपने वीनस लेवल पर क्या प्रयोग करा, ये ए टू का प्रयोग करा, ठीक है, ड्रेनेज के लिए बता रहा हूं आपको। अब यहाँ पर जब आप किसी भी कैरेक्टर के लेवल पर जाओगे आपको क्लियर इंडिकेशन होना चाहिए दोस्तों। जब यहाँ पर एनर्जी बन गई है, आपने कर दिया, अब आप मुझे बताइए, अगर आप सेंट्रल लेवल पर ब्रेन के लेवल पर वर्क कराना चाहते हो, ब्रेन का सपोर्ट लेना चाहते हो, क्यों? ये सेल कम या ज्यादा, दो हाइपर या हाइपो एक्टिविटी करती है। आप क्या बोलते हो, ये ऑर्गन ज्यादा काम कर रहा है भाई, इसको कम कराओ, ये ऑर्गन कम काम कर रहा है भाई, इसको ज्यादा कराओ, यही है ना पॉजिटिव नेगेटिव, यही है ना इलेक्ट्रोमेपैथ। समझना इस बात को। जब आप यहाँ पर काम कराना चाहते हो बगैर नर्वस सिस्टम के करा सकते हो क्या, बता दो आप मुझे। नहीं ना, ये न्यूट्रिशन कराना है तो आप यहाँ पर डायरेक्टली ग्लैंड को स्टिमुलेट करके सब कर सकते हो, लेकिन क्या आप यहाँ पर नर्वस सिस्टम को स्टिमुलेट करे बगैर काम करा सकते हो? नहीं करा सकते। आपको सेल के वर्क को बढ़ाना या घटाना है तो एफ वन एट करना पड़ेगा या नहीं करना पड़ेगा, पूछिएगा अपने माइंड से, करेक्ट। अब यहाँ पर ऑक्सीजन आया, न्यूट्रिशन आया, सेल ने मेटाबॉलिज्म करा, यहाँ तक तो ब्लड सर्कुलेशन का काम था, ब्लड ने यहाँ डाल दिया टिश्यू फ्लूइड में, इसके बाद ब्लड का काम नहीं है, इसके बाद किसका काम है, एल वन लिम्फेटिको। अब एल वन ने यहाँ कर काम किया, सेल के अंदर ले गया, सेल के अंदर लाने के बाद जो वेस्ट प्रोडक्ट है उसको भी बाहर निकालने का काम किया उसने एल वन ने, ठीक है। तो एल वन हो गया ना मिडिल मैन, ठीक है। ए वन, ए थ्री और ए टू के बीच में मिडिल मैन है एल वन, और इसीलिए S one, F one, L one, A three, W E ये मेन वर्कर होता है ब्लड प्यूरिफिकेशन को, न्यूट्रिशन को पहुंचाना। आप डी फोर में दे दो न्यूट्रिशन मिलेगा, डी फाइव में दे दो दोनों बराबर हो जाएंगे, डी सिक्स में दे दो नेगेटिव हो जाएगा, न्यूट्रिशन को प्यूरिफाई करना शुरू कर देगा, करेक्ट। यही कारण है दोस्तों। अब यहां पर अगर न्यूट्रल लेवल पर लाना है, आपने डब्ल्यू एट कर दिया, ये बना दिया जनरल टॉनिक आपने, ठीक है। अब मुझे बताइए, क्या आप जनरल टॉनिक को डी फोर करके S two C fifteen B दे रहे हो तो क्या स्टमक में न्यूट्रिशन होगा या नहीं होगा, स्टमक में ब्लड सर्कुलेशन बढ़ेगा या नहीं बढ़ेगा, ये आपके ऊपर पूछता हूं। ये वहां पर ब्लड और लिम्फ को प्यूरिफाई करेगा, लेकिन जो ऑर्गन की मेडिसिन डाली है वो ऑर्गन्स की तरफ जाकर काम करेगा, दैट इज द फैक्ट.
ठीक है? और यही कारण है वो वर्क कर रहा है और ज़बरदस्त वर्क आपको देखने को मिल रहा है। हमारे प्रैक्टिस में जितने भी डॉक्टर्स हैं, जिन लोगों ने ग्रुप्स वाइज यूज़ किया है, वो ब्रिलियंटली इस प्रोटोकॉल को यूज़ कर रहा है। यही काम आप अगर एस वन हटा दो एस टेन पे कर दो, ठीक है? ये काम आपके ब्लड सर्कुलेशन से ऑर्गन की तरफ़ जा रहा था, लेकिन अगर आपने एस टेन एड कर दिया S ten L one A three F one W ये नेचुरल टॉनिक हो गया। ये नेचुरल टॉनिक हो गया, सीधे आपके इंटेस्टाइन को प्यूरिफाई करना शुरू कर दिया। आपने सी टेन वर वन वाई डाल दो, पूरा इंटेस्टाइन प्यूरिफाई अगर डब्ल्यू डाल दो बैलेंस कर देगा। यानी कई बार ऐसा होता है गुड और बैड बैक्टीरिया के बीच में डिफरेंशिएशन हो जाता है, उनको बैलेंस किया जाता है। ये प्रोसेस है। अगर ये प्रोसेस है तो सेल पे क्या, सेल का क्या रोल है? आप क्यों बता पढ़ाना चाहते हो बकवास चीज़? लेकिन दोस्तों, अगर आपने ये चीज़ नहीं पढ़ी, नहीं समझी तो आप मुझे बता दीजिएगा कि आपका रिज़ल्ट क्या। ठीक है? जब हमने पढ़ लिया ना, हमारे ग्रुप के काफ़ी सीनियर मेंबर्स हैं जो आज मैं अपनी तारीफ़ नहीं कर रहा हूँ, क्योंकि मैंने अपनी कमियाँ देखी, अपनी नेगेटिविटी देखी है, और इसीलिए मैं आप लोगों को पॉजिटिव बनाने की कोशिश कर रहा हूँ कि अपने कर्म पे विश्वास करो, फल ऑटोमेटिक आपके पास आ जाएगा। ठीक है, आपने कर्म ही नहीं करा, आप क्या गारंटी करते हो दोस्तों? डॉक्टर बनना बहुत मुश्किल है, डॉक्टर को सारे कॉन्सेप्ट पता होना चाहिए, अटेम्प्ट ऑफ़ मर्डर का केस भी चल सकता है अगर आपको पता नहीं, ठीक है, याद रखिएगा। आप पहले अटेम्प्ट तो करिए, अटेम्प्ट करने के लिए नॉलेज तो बढ़ाइए, अपने आप को अपडेट तो करिए, अपडेट करोगे तब पता चलेगा कि मेडिसिन काम कैसे करती है। इसीलिए मैं सेल पढ़ाता हूँ, ठीक है, याद रखिएगा। सेल एक सबसे छोटी इकाई होती है हमारी बॉडी की। Cell is a defined as a structural and functional unit of our body. हमारी बॉडी की स्ट्रक्चरल और फंक्शनल यूनिट है। मैंने दिखाया आपको कि और ओवम और स्पर्म मिलेगा तो ही एक जीव बनेगा। उसी प्रकार से जब सेल्स मिलेगी, ग्रुप बनाएँगे तभी एक टिश्यू बनेगा, कई टिश्यू मिलेंगे तो ही ऑर्गन बनेगा, और कई ऑर्गन मिलेंगे तो ही सिस्टम बनेगा ना, ऐसे थोड़ी बन जाएगा। ठीक है, ये पूरी प्रोसेस हमें पता है दोस्तों। अगर पता है तो फिर प्रोटोकॉल्स भी उसी तरह से निर्धारित होंगे दोस्तों। इसीलिए याद रखिएगा, सेल्स ज़िंदगी की बेसिक यूनिट होती है और सभी लिविंग ऑर्गेनिज्म जितने भी होते हैं सेल के ब्लॉक्स से, सेल के ग्रुप से बनी होती है और प्रत्येक सिंगल सेल में लाइफ पाई जाती है दोस्तों। लाइफ की जितनी भी स्पेसिफिसिटी होती है, यानी जितनी विशेषताएँ होती है, सारी के सारी सेल में पाई जाती है। अगर आपने किसी सेल को जीवित रखने का गुण दे दिया, आप उसको सालों से ज़िंदा रख सकते हो। हमारे ग्रुप के जितने सीनियर जानते हैं, मैं बार बार कहता हूँ, सिंथेसिस सेकेंड डाइल्यूशन 25 ml और डब्ल्यू डी फोर से वहाँ पर पाँच एम एल मिक्स कर लो और ये ज़िंदगी है आपकी सेल्स को, आपकी बॉडी के प्रत्येक ऑर्गन की सेल्स उसमें इन्वॉल्व हो गई। आप बताओ, एस वन है फंक्शनल, एफ़ वन है नर्वाइन सी वन है स्ट्रक्चरल ठीक है? आप सारा वरवन वर्मीफ्यूगो के एंटीबैक्टीरियल एंटीफंगल सब आ गया। एंजाइटी को आपका पूरा ब्लड सर्कुलेशन आ गया पेक्टोरल पी वन पूरा आपका लंग्स आ गया। अब आप मुझे बता दो, ऐसा कौन सा सिस्टम है जो आपके सिंथेसिस के लेवल में नहीं आता? सिंथेसिस सेकंड डायल्यूशन डब्ल्यू हमारे जैसे डॉक्टर्स को सबसे ज़्यादा स्ट्रेंथ प्रदान करता है इम्यूनिटी प्रदान करता है बिकॉज़ ये वो इम्यूनिटी का लेवल देता है जो किसी भी अब भाई पेशेंट आएगा आपके पास तो क्या स्वस्थ पेशेंट आता है आपके पास? नहीं ना डिफरेंट डिफरेंट टाइप की बीमारियाँ लेकर आता है। आप बच जाओगे क्या? आपको भी देके जाएगा, कोरोना लेवल में डॉक्टर ही नहीं बचे, ठीक है? तो याद रखना सिंथेसिस सेकंड डायल्यूशन और डब्ल्यू आपकी ज़िंदगी को 10 साल 15 साल 20 साल तक बढ़ा सकता है। एक डॉक्टर को एंटी इन्फेक्शियस के रूप में काम करता है, उसकी इम्यूनिटी को स्ट्रेंथ प्रदान करता है। क्यों करता है? बिकॉज़ हमने सेल के फ़ंक्शन को समझा और जब भी हमने यूज़ किया, बहुत ही ब्रिलियंट रिज़ल्ट हमको देखने को मिल रहा है। मैं पिछले तेरह साल से यूज़ कर रहा हूँ, थर्टीन ईयर्स, ठीक है। आज मैं आपके सामने हूँ, सुबह दोपहर शाम तीन टाइम क्लास लेना, कॉले अटेंड करना, बाप रे बाप, मेरा काम देख लोगे तो पागल हो जाओगे आप। इसलिए बहुत सारे लोग थोड़ा सा इरिटेट भी होते हैं, सर फ़ोन नहीं उठाते हो। अरे फ़ोन उठाने के लिए समय भी चाहिए, आप लोग तो ऐसा सोचते हो कि आदमी फुर्सत नहीं रहता है, ठीक है। याद रखिएगा दोस्तों, कई चीजें होती है जो आपको सीखने की मैं बताना चाहता हूं। आप अगर सीखना चाहते हैं मोस्ट वेलकम दोस्तों। जब भी आप स्पेसिफिसिटी देखते हो तो हर सेल की एक स्पेसिफिसिटी होती है, और जब सेल की स्पेसिफिसिटी होती है तो वो उसी के अकॉर्डिंग काम करेगा। गॉड ने हर सेल को एक गिफ्ट दिया है कि आपको ये काम करना है, ये सेल है आपको ये काम करना है। इसीलिए हर ऑर्गन के लेवल पर आप देखो उस ऑर्गन के अकॉर्डिंग वहाँ पर नाम दिया गया है। सेंट्रल नर्वस सिस्टम में चले जाओ, आप क्या बोलते हो? नर्व सेल। आप न्यूरॉन को बोलते हो नर्व सेल, लेकिन सपोर्टिंग सेल भी तो होती है ना वहाँ पे, आप क्या बोलते हो? न्यूरोग्लिया, ठीक है, है ना। ये आप जब वहाँ पर जाओगे, न्यूरोग्लिया है, डेंड्राइट्स है, ये सब क्या होता है, ये सपोर्टिंग सेल्स के रूप में वहाँ पर काम करता है दोस्तों। इसलिए आपको याद रखना है, लीवर में जाओगे हिपेटोसाइट। अब हिपेटोसाइट क्या? हेपेटिक मतलब लीवर, उसका नाम है, इसलिए उस सेल को बोल दिया हेपेटोसाइट। ऐसे आप बॉडी के डिफरेंट ऑर्गन्स में जाओगे, डिफरेंट ऑर्गन्स में काम कराने वाली सेल्स के लेवल पर जाओगे, उसी के अकॉर्डिंग, उसी सेल के फंक्शन के अकॉर्डिंग उसका नाम दिया गया है दोस्तों। उसका वर्क उसी के अकॉर्डिंग गॉड ने दिया हुआ है। बस आपको कराने की कला आना चाहिए, आपको पता होना चाहिए कि आपकी एज की मेडिसिन में ये प्लांट्स मिला और ये प्लांट्स, इसीलिए मैंने कहा था प्रोटोकॉल मत पूछिए, 114 प्लांट पढ़िए। आप में से सारे सीनियर लोग जो चार महीने के फर्स्ट बैच अटेन आप लोगों ने किया है, जो भी हमारे इस बैच के मेंबर्स हैं, उन लोगों को पता है कि ऑर्गन कैसे काम कर रहा है, कौन सा प्लांट कैसे काम कर रहा है, कहाँ काम कर रहा है, ठीक है। अगर उन्होंने क्लिकली पढ़ा, उसके बाद उन्होंने रेमेडीज पढ़ी, एस वन क्या, एस टू क्या, उन्होंने पूरा डिटेल पढ़ा है, सिंथेसिस कैसे काम करता है, ठीक है। जब उन्होंने डिटेल पढ़ा, अब उनको समझ में आएगा कि सेल पे मैंने क्यों कहा था ये ऑर्गन यहाँ काम करता है, ये प्लांट यहाँ काम करता।
रिजल्ट तुरंत मिलता है दोस्तों, ठीक है। जो स्पेस सेल के बाहर पाई जाती है वो स्पेस क्या कहलाती है? एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड। यही एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड ब्लड से आपके न्यूट्रिशन को लाएगा, यही एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड वहां से वेस्ट प्रोडक्ट को आपके वीनस ड्रेनेज में डालने का काम करेगा, इसीलिए इसका इंपॉर्टेंस आपकी बॉडी में बहुत होता है, ठीक है। एक्स्ट्रा सेल्यूलर स्पेस, सेल्स के बाहर के स्पेस को दो स्पेस में आप डिवाइड कर सकते हो। सेल के बाहर के, याद रखिएगा सेल के बाहर की, है ना, यहां पर जब सेल के बाहर के आएगी तो एक आएगा इंट्रासेल्यूलर, एक आएगा एक्स्ट्रा सेल्यूलर। दोस्तों यहां पर इंटरस्टिशियल स्पेस या टिश्यू स्पेस कहते हैं, यानी टिश्यू में सेल्स के बीच में पाई जाने वाली स्पेस को इंटरस्टिशियल स्पेस कहते हैं। ये सेल्स के बीच वाली जो बताई मैंने, ठीक है। और वेस्कुलर स्पेस यानी सर्कुलेशन के दौरान, ये वेस्कुलर स्पेस है, वेसल्स और सेल्स के बीच में जाने वाले, ये स्पेस क्या हो गई? वेस्कुलर स्पेस हो गई। ये वो वेस्कुलर स्पेस होती है दोस्तों जिसमें सेल्यूलर का यानी जो सर्कुलेशन के प्रोसेस आती है उसमें एक्स्ट्रा सेल्यूलर पोर्शन का वहां पर यूज किया जाता है दोस्तों, यानी बाहर से आता जो भी फ्लूइड इस ब्लड में से डायलेट होकर ब्लड वेसल्स वहां पर डालती है वो फ्लूइड एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड के रूप में आपको देखने को मिलेगा, जो इंटीग्रिटी को मेंटेन करता है, यानी ब्लड सर्कुलेशन को मेंटेन करता है। यदि मान लो ब्लड बहुत ज्यादा, ब्लड वेसल बहुत ज्यादा डायलेट हो गई, अब डायलेट हो गई तो क्या हुआ, उसके पोर्स क्या हो गए, बढ़ गए। अब पोर्स बढ़ गए तो क्या हुआ, ब्लड सर्कुलेशन बढ़ा, लेकिन उस पोर्शन में आप देखो टिश्यू फ्लूइड कलेक्ट हो जाएगा, कलेक्ट हो जाएगा इन द सेंस ओडिमा का नाम सुना, स्वेलिंग, आंख के नीचे बैग बन रहा, हाथ में सूजन आ गया, ये चोट लगी सूजन आ गया नी जॉइंट पे, देखो किडनी खराब होती है, आपके यहाँ पफीनेस आता है, साथ में एंकल जॉइंट में सूजन आता है। भाई किडनी खराब हो रही है लेकिन प्रॉब्लम तो आपको दूसरी जगह नजर आ रहा, ठीक है। इसका मतलब होता है कि आपके कुछ ऑर्गन्स इंटरकनेक्टेड होते हैं, और मैं इसीलिए आप लोगों को कहता हूं, हमारे सीनियर सब जानते हैं, मैं बार बार कहता हूं इंटरकनेक्टर ढूंढना सीख जाओ कि इस ऑर्गन का इस पार्ट से इंटरकनेक्शन है, ये प्रभावित हुआ तो वो जरूर होगा, ठीक है। डेफिनेटली आपके प्रोटोकॉल सौ परसेंट हो जाएंगे। इसीलिए मैंने आपको चार आधार स्तंभ दिए हैं, ठीक है। हमारे हितेश पोलसिया सर है जो पंजाब से हैं, उन्होंने इसीलिए चार बातें मुझे कही, सर आपका general tonic, natural tonic, power booster, lympho booster, ये चार आधार स्तंभ है, इसी के बिहाफ पर मैं करोड़पति बन जाऊंगा बोले। उन्होंने अपनी प्रैक्टिस के इंप्रूवमेंट देखकर ये बात कही है दोस्तों। ये बेस होता है, आप उस चीज को समझ गए, वो बहुत एक टीचर आदमी, बहुत बाईस से पच्चीस साल टीचरी की है उन्होंने, यानी बहुत लोगों को पढ़ाया है, साइकोलॉजी में पीएचडी है वो। तो आज उनको ये समझ में आ गया फटाफट कि यार ये मेडिसिन काम कैसे करती है। अगर आपको समझ में आ जाएगा तो आप सोचिए दोस्तों इस बात को, ठीक है। इसीलिए दोस्तों जब आप यहाँ पर एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड की बात करोगे सेल्स में, याद रखना सेल्स के बाहर पाए जाने वाला सभी बॉडी फ्लूइड को एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड कहते हैं दोस्तों, ठीक है। अब एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड कहते हैं तो आपको पता होना चाहिए, इंटरस्टिशियल फ्लूइड भी कहते हैं, प्लाज्मा भी कहते हैं, इंट्रासेल्यूलर फ्लूइड भी कहते हैं, ठीक है। ये सारा होता है, लेकिन आपको इसका इंपॉर्टेंस क्या?
ये आपके लिए क्या इंपॉर्टेंट है? आपकी जितनी भी मेडिसिन आप प्रोवाइड करोगे, इसी के माध्यम से सेल के लेवल पर जाएगी। अब आपको ये माध्यम ही नहीं मालूम है, आप क्या करोगे? खाक, रिज़ल्ट ही नहीं मिल रहा आपको, ठीक है? इसीलिए रिज़ल्ट नहीं मिल रहे, प्रोटोकॉल प्रोटोकॉल खेल रहे इसने बताया, उसने बताया, दे दिया। क्या एक ही व्यक्ति मतलब दो व्यक्ति के बॉडी एक जैसी हो सकती है? क्या दोनों का एटमोस्फेयर एक जैसा हो सकता है? वहाँ गर्मी थी या ठंड है? क्या किसी व्यक्ति का सेंगवाइन लिम्फेटिक मिक्स टेम्परामेंट है? आपने सही डायग्नोसिस किया। आप जब general tonic, natural tonic, power booster, lympho booster use करते हो तो मैक्सिमम भूल जाओ, आपको टेम्परामेंट देखने की ज़रूरत नहीं। लेकिन मैं आपको हमेशा कहूँगा टेम्परामेंट ज़रूर देखिएगा और टेम्परामेंट देखकर सीखिएगा और टेम्परामेंट देखकर ही आप वहाँ पर मेडिसिन सेलेक्ट करिएगा, क्योंकि मेडिसिन जो इनमें डाल के दोगे वो भी उसी के अकॉर्डिंग आपको सिलेक्शन करना है दोस्तों। यही चीज़ आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट रेगुलेशन, रूल्स और रेगुलेशन तय करता है इलेक्ट्रोहोम्योपैथ का, आप कितना परफेक्ट इलेक्ट्रोहोम्योपैथ डॉक्टर है, ठीक है। आप आप देखते हो इलेक्ट्रोहोम्योपैथ की डिग्री कई लोगों ने बीस साल हो गए करीब, लेकिन उनकी प्रैक्टिस आज भी वही मंझोले में खा रही है, क्योंकि उन्होंने कभी अपडेट नहीं करा अपने आप को, पहली बात। दूसरी बात, जिस व्यक्ति ने उसके ग्रुप के अपडेट किया, देखो उसकी प्रैक्टिस चार गुना बढ़ गई। उसमें और हम में क्या अंतर है? हम भी वही है, आप और हम एक हैं, कोई अंतर नहीं है। मुझे 25 साल हो गए, इसलिए मैंने प्रैक्टिकल में भी परफेक्ट के जो मुहावरे उसको साबित कर दिया, और आप अभी भी वहीं अटके हुए हो, लेकिन आप बढ़ो। जो नए हैं उनको कह रहा हूं, जिज्ञासा बहुत बड़ी चीज है। अगर आपने अपने आप में जिज्ञासा नहीं डाली, सबसे पहले आप अपने आप खोजने की कोशिश करो। जिस दिन आपने अपने आप खोजना शुरू किया, मेरे जैसे हो जाओगे आप, याद रखना। अगर आप किसी दूसरे के सहारे रहोगे, आप कभी भी सक्सेस नहीं हो पाओगे दोस्तों। अपने आप को परफेक्ट लेवल पर लेकर आओ, आप अपने आप आगे बढ़ जाओगे दोस्तों। याद रखिएगा, जब आप इस एक्स्ट्रा सेल्यूलर और इंटरसेल्यूलर लेवल पर बात करते हो, तो आपको बारीकी देखना पड़ेगी दोस्तों कि इंटरस्टिशियल स्पेस में पाए जाने वाली सेल्स के द्वारा जितने भी सिक्रेट होने वाले कंपोनेंट्स होते हैं वो कॉम्प्लेक्स मेश वर्क को वहाँ पर फॉर्म करते हैं। उसको कहा जाता है कॉम्प्लेक्स मेश वर्क। ये जो सेल्स के बीच में जितना भी फ़ंक्शंस हो रहे हैं, यहाँ जितना भी इंटरस्टिशियल स्पेस में फ्लूइड मिला हुआ है, ये एक कॉम्प्लेक्स फ्रेमवर्क का निर्माण करते हैं, जो मैंने आपको बताया एक्सचेंज वाला, ठीक है। ये कॉम्प्लेक्स फ्रेमवर्क जब बनेगा दोस्तों तो याद रखिएगा मेजर कंपोनेंट क्या है, आप याद रखिएगा इसमें मेजर कंपोनेंट है ग्लाइकोप्रोटीन, यानी ग्लूकोज और प्रोटीन मिलकर बना रहे हैं ग्लाइकोप्रोटीन, प्रोटियोग्लाइकेन्स, ठीक है, प्रोटियोग्लाइकेन्स और फाइब्रस प्रोटीन जो इनको पकड़ के रखता है दोस्तों, जैसे कि कोलेजन, इलास्टिन, ठीक है। एक सेल के ग्रुप को जो मैशवर्क के रूप में निर्माण हो रहा है, ग्लाइकोप्रोटीन, प्रोटियोग्लाइकेन्स, फाइब्रिन नेटवर्क और स्पेशली कोलेजन और इलास्टिन, ये वहाँ पर दोस्तों कोलेजन क्या होता है, चिपचिपा होता है, इलास्टिन क्या होता है, इलास्टिक जैसा फैलता है। आप गाल को, स्किन को करते हो, ये क्या कर रहे हो आप, ठीक है, कान को खींच रहे हो, क्या कर रहे हो आप, हाथ को, उंगलियों को खींच रहे हो, क्या कर रहे हो, कोलेजन इलास्टिन के लेवल पर वो वहाँ पर फ़ंक्शंस कर रहा है दोस्तों, इसलिए वो प्रिवेंट हो गया। लेकिन अगर किसी को घुसा मार दोगे तो क्या होगा? पेन होगा ना? कोई को चोट लग जाएगी तो पेन होगा ना? क्यों हुआ? अगर मान लो वहाँ पर फेट नहीं होता, वहाँ पर लेयर्स मोटी नहीं होती, क्या होगा? फट जाएगा। आप देखो एक्सीडेंट होता है कई बार, फट जाता है, कई बार देखो ब्लंट इंजुरी होती फटता नहीं है। वो आपकी स्ट्रेंथ थी, आपकी ताकत थी, जिसकी वजह से अंदर के अंदर ब्लड जमा है, लेकिन धीरे धीरे डिजॉल्व हो जाता है, ठीक है? ये करनी, यहाँ पर अगर किसी को चोट लगे, ब्लंट इंजुरी या ब्लड जमा हो गया, ए वन का वन थाउज़ेंड तीन रोज और ए टू का two hundred daily ten ten global सुबह शाम चला, एपी सॉरी एपीपी का टू हंड्रेड, आप टेन टेन ग्लोबल सुबह शाम चला देना, आप देख लेना रिज़ल्ट दोस्तों। पाँच दिन, सात दिन में जितना भी हेमेटोमा चला जाएगा। मैं इसीलिए कह रहा हूँ आपको, जब भी किसी को ये नज़र आता है आपके पास कि साहब ब्रेन का क्लॉट हो गया, ब्लड का क्लॉट हो गया, ए वन का वन थाउज़ेंड तीन डोज दे दो, ए टू का two hundred ten ten global सुबह शाम, C eleven A three W या बी, ठीक है, ज़्यादातर बी यूज़ करते हैं, C eleven A three B को सेकंड डायल्यूशन में या नेगेटिव में आप चला दीजिए, डी सिक्स में चला दीजिए, देखिए आप रिज़ल्ट हंड्रेड परसेंट रिज़ल्ट। आप मामूली सी चीज़ को, मतलब इतनी बड़ी चीज़ को मामूली के जैसे काम कर रहे हो, ठीक है। हमारे ग्रुप में काफ़ी होनहार डॉक्टर्स हैं दोस्तों, और मुझे मौका मिल रहा है कि उनको सम्मानित करूँ मेरे ग्रुप में, तो कसरावद सेमिनार में उनको बाकायदा सम्मान मिलेगा, आप देखेंगे वो चीज आपको बताई जाएगी दोस्तों, ठीक है। ये बहुत बारीक क्या है, आपको सीखना पड़ेगा। अगर आप सीख गए ना तो मैं नहीं मानता कि ये से बेटर कोई साइंस। मैं होम्योपैथ हूँ दोस्तों, मुझे ईएच की क्या ज़रूरत है, लेकिन मेरा घर चलाने में ईएच ने जो योगदान दिया था, जिस समय मैं बहुत स्ट्रगल में था, बीएससी, एमएससी, पीजी, डीएमएलटी करने के बाद भी एक लेबोरेटरी वाले को वो इमेज नहीं मिलती जो एक डॉक्टर को मिलती है। इसलिए मैंने इलेक्ट्रोहोम्योपैथी 96 में ही कर लिया था और उसी समय से दोस्तों मैं इस चीज को प्रमोट कर रहा था। लेकिन पैसा होना चाहिए, पैसा था नहीं, कैसे पढ़ोगे। मैंने अपने आप को डेवलप किया दोस्तों। 2004 में मेरा मकान बना है, ठीक है। सोचिए इतना स्ट्रगल करने के बाद में मैं आज इस लेवल पर आया हूँ, ठीक है। तो आपको याद रखना है, हर चीज आपके कैरेक्टरिस्टिक फीचर होगी, आपको याद रखना पड़ेगा जनरल कैरेक्टरिस्टिक ऑफ सेल्स क्या है। जैसे मैं ये उदाहरण क्यों दिया मेरा, क्योंकि मैं कैरेक्टरिस्टिक बता रहा हूँ। मैं अपने प्रति कितना ईमानदार हूँ, आपके प्रति कितना ईमानदार हूँ। आपके पंद्रह मिनट पहले आता हूँ, पंद्रह मिनट बाद जाता हूँ दोस्तों, ठीक है। आप कितना कर रहे हो ये आपके ऊपर डिपेंड करता है। आपको याद रखना है जब भी यहाँ पर सेल को काम करना है किस चीज की जरूरत होगी, ये वो कैरेक्टरिस्टिक होता है सेल का। मैंने आपसे आपको कहा अभी आपको कि आप ज़िंदा हो, क्या सबूत है, ठीक है। आपको याद रखना है बॉडी में प्रत्येक सेल को न्यूट्रिशन और ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है। यदि न्यूट्रिशन और ऑक्सीजन आपकी सेल्स को नहीं मिलेगा, सेल क्या होगा, एट्रोपिड हो जाएगा। तो आप याद रखिए, ब्रेस्ट एट्रोपी का केस आया, यूट्रस एट्रोपी का केस आया, सेरिबल एट्रोपी का केस आया, क्या आप ठीक कर सकते हो? अगर आप कॉन्फिडेंट हो तो मैं चैलेंज करता हूं आपकी जगह। मैटी जी चैलेंज करते हैं, मैटी जी ने साइंस दिया है, हमने ब्रेस्ट को डेवलपमेंट करके भी बता दिया, हमने सेरेब्रल एट्रोपी को करेक्ट करके बता दिया दोस्तों। इसलिए मैं आपको कह रहा हूं, अभी यूट्रस एट्रोपी पर भी मैंने 25 से 75% के बीच में रिजल्ट ले लिया है, ठीक है। इसलिए मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों, पहली बात तो ऐसे केस हमारे पास आते नहीं, लेकिन आए तो हम तैयार रहना चाहिए, हमें परफेक्टनेस देखना पड़ेगी, हम कितने परफेक्ट है अपने आप में दोस्तों। इसलिए याद रखिएगा, न्यूट्रिशन और ऑक्सीजन की आवश्यकता हर सेल को होगी। अगर न्यूट्रिशन नहीं पहुंचा, आज मैंने इसीलिए आपको एनोरेक्सिया नर्वोसा पढ़ाया था, ठीक है। अगर न्यूट्रिशन नहीं पहुंचा तो क्या होगा, क्या सेल काम करेगा? नहीं करेगा, कम काम करेगा। सेल कम काम करेगा तो टिश्यू काम करेगा? नहीं, सेल ही कम काम कर दी तो टिश्यू तो और कम काम करेगा, क्योंकि वो तो एक जैसे सेल्स का ग्रुप होता है। अब वो भी कम तो ऑर्गन काम करेगा? बिल्कुल नहीं। ऑर्गन काम नहीं करेगा तो क्या होगा? अब आप देखो, एक पेशेंट आया, पेशेंट बोलता है सर मेरा तो दिमाग ही नहीं काम कर रहा, मुझे कुछ समझ में ही नहीं आता, मैं क्या करूं। एक पेशेंट आया, बोले ये मेरा बच्चा है सर, पहले पढ़ने में बहुत होशियार था, अभी देखो आप बिल्कुल ये बिल्कुल डफर हो गया, ये पढ़ नहीं रहा, क्या करोगे आप? ठीक है, ये चीजें देखना है। अब ये चीजों में अगर आपने प्लांटेशन की स्टडी किया होगा, आप तुरंत बता दोगे कि मुझे करना क्या है, ठीक है, तुरंत एक्टिवेट कर दोगे आप दोस्तों, ठीक है। तो ये डिपेंड करता है आपका साइकोलॉजिकल पॉइंट कहां पर काम कर रहा है। दूसरी बात, यहां पर यह समझना इसलिए जरूरी है दोस्तों, अपनी स्वयं की सेल एनर्जी को प्रोड्यूस करती है। अगर स्वयं की एनर्जी को प्रोड्यूस करेगी तभी तो ग्रोथ करेगी, तभी तो रिपेयर करेगी, तभी तो अन्य एक्टिविटी जो हमारी बॉडी के डेवलपमेंट के लिए जरूरी है वो करेगी। इसलिए आपको पता होना चाहिए, जब आपने यहां पर ऑक्सीजन दिया, न्यूट्रिशन दिया, किसको? सेल को, क्या हुआ? मेटाबॉलिज्म हुआ। अब मेटाबॉलिज्म हुआ तो क्या बना? एनर्जी। एनर्जी बनी तो क्या हुआ? एटीपी बना। बना ना? काम करने की शक्ति कहां से आई, कैसे आई, क्या प्रोसेस हुई? एनर्जी एटीपी। अब अगर मान लो यहां पर एनर्जी एटीपी हुआ तो रिपेयर, ग्रोथ, भाई ऐसा तो है नहीं कि आपकी बॉडी सब एक जैसे काम करती है। आपके बॉडी में कुछ पॉजिटिव काम होता है, कुछ नेगेटिव काम होता है, ठीक है। आपकी बॉडी में कुछ पॉजिटिव काम होता है, कुछ नेगेटिव काम होता है। पॉजिटिव नेगेटिव दोनों रोल वहां पर दोस्तों यहां पर आपको देखने को मिल रहा है, ठीक है। मेटाबॉलिज्म क्या है? हाई मेटाबॉलिज्म हो गया, हाइपरथायरॉयडिज्म डेवलप हो गया आपको, ठीक है। सब यहीं से डेवलप है, यहीं से बना हुआ है। आपको यहाँ पर मेटाबॉलिज्म स्लो है, डाइजेशन नहीं हो रहा, कॉन्स्टिपेशन हो गया, कॉन्स्टिपेशन के कारण लंबा समय हो गया, पाइल्स हो गया, फिशर हो गया, फिस्टुला हो गया। कारण क्या?
सेल को प्यूरिफाई कर लो, ब्लड और लिम्फ को प्यूरिफाई कर लो, वो समझ में आ रहा। ठीक है, अब यहाँ पर एनर्जी मिल रही है, एटीपी मिल रही है, ये अगर मिली एनर्जी एटीपी, आपकी बॉडी में रिपेयर और ग्रोथ होगी, और जब रिपेयर और ग्रोथ होगी तभी तो आप हेल्दी स्टेट को मेंटेन करोगे। मानते हो कि नहीं मेटी जी को? मेटी जी का माइंड सारे साइंस पढ़ने के बाद बना था कि नहीं मुझे प्लांट थेरेपी लेना है। क्यों? क्योंकि प्लांट्स उसी प्रकार से काम करते हैं जिस प्रकार से हमारी बॉडी काम कर रही है। यानी हमारी बॉडी में जिस प्रकार से एंजाइमेटिक प्रोसेस होती है, आप देख लो आपकी पूरी बॉडी में जितनी भी केमिकल प्रोसेस होती है बगैर एंजाइम के नहीं होती। ठीक है, यही माइक्रोबायोलॉजिकल सिस्टम का उपयोग किया उन्होंने, और उन्होंने बताया कि आपके बॉडी में अगर आपको हेल्दी स्टेट में जाना है तो हेल्दी स्टेट में जाने के लिए आपको दोस्तों ये पूरी प्रोसेस को फॉलो करना पड़ेगा। ठीक है, और यही फॉलो किया ब्लड और लिम्फ को प्यूरिफाई करने में। ठीक है, इसीलिए मैं कह रहा हूं अगर आपने ये कॉन्सेप्ट को जान लिया तो आपको जानने की जरूरत नहीं, सारा परफेक्टनेस आपके हाथ में है। कोई बात नहीं, आप मुझे बताओ होम्योपैथ में 1500 से ऊपर मेडिसिन है, नित नहीं, हर महीने दो महीने में एक मेडिसिन नहीं निकल आती है। ठीक है, हर महीने में निकल आती है। तो दोस्तों हमारी तो कोई मेडिसिन निकल ही नहीं रही। 63 65 के बीच में कंबाइंड रेमेडी जो है, कंपाउंड रेमेडी साइन 38 मेन है, लेकिन हमारे ग्रुप वाले क्या करते हैं, इलेक्ट्रोहोम्योपैथ डॉक्टर नहीं कंपाउंड रेमेडी यूज नहीं करना, केवल 38 पे काम करो। और मैं कहता हूं ये सबसे बड़े बेवकूफी है, मेरी बात को याद रखना, मैं कह रहा हूं ये सबसे बड़े बेवकूफी है। क्यों? क्योंकि हम बहुत सारे साइंस को खोते जा रहे हैं। आप मॉडर्न साइंस को देखो, नित नई थ्योरीज आती है, ये थ्योरी गलत है, इसके आगे ये थ्योरी है। तो क्या ईएच में कोई थ्योरी नहीं होना चाहिए? ईएच में भी आपको करना पड़ेगा। हमारे ग्रुप वाले बम्पर रिजल्ट ले रहे हैं दोस्तों, जब से कंपाउंड रेमेडी का उपयोग किया गया है, मैं आपको कई नाम गिना सकता हूं, डॉक्टर किरण शेट्टी, डॉक्टर आपके Mallika Machani ma'am Bangalore, doctor Shailen Chauhan Ahmedabad, doctor Chaman sir Hyderabad, ठीक है, doctor B R Dewangan sir Chhattisgarh, doctor Jethani sir Harish Purahe sir, आपके doctor Charanjit sir, doctor Jugraj sir, doctor Sumesh Gandhi sir. आपको मैं इतने बता दूं, इतने डॉक्टर्स के बारे में बता दूं जो प्रैक्टिकली इस चीज को यूज कर रहे हैं, और आप कह रहे हो सर हम तो इतने सालों से क्या कर रहे थे, कुछ नहीं, अब कर रहे हैं हम, क्योंकि इन लोगों ने अपने आप को मोटिवेट कर दिया। दोस्तों आपको भी करना पड़ेगा, यदि आप आगे बढ़ना चाहते करिए, नहीं 38 पे जाना चाहते हैं आपका 50% वर्क कम हो जाएगा, याद रखिएगा मेरी बात को। कई बार ऐसा होता है जब कार्बन डाइऑक्साइड और मेटाबॉलिक वेस्ट, अब जब यहाँ पर मेटाबॉलिक हो रहा है तो डेफिनेटली मेटाबॉलिक वेस्ट भी बनेगा, मेटाबॉलिक वेस्ट में कार्बन डाइऑक्साइड, ठीक है, उनको बाहर निकालना, ये काम भी तो आपका ब्लड ही करेगा, आपकी सेल ही करेगी, ठीक है। यानी आना और जाना ये निर्भर करता है ए वन और ए टू के ऊपर। इसीलिए जब आपको पावर देना है बॉडी को, मैंने कहा ना S one A one W दे दो शक्तिवर्धक, तो अगर मैं पावर बूस्टर आपको कह दूं कि आप पावर बूस्टर दे दो तो पावर कैसा जनरेट करेगा? आप एक मनुष्य को, खासतौर से एक आदमी को दे देना, ठीक है, उसको कहना तो ये पावर बूस्टर लगातार रहता रहे, एक महीने बाद बोलना, अगर प्रैक्टिकल करना तो करो, आप देख के बताओ मुझे, एक महीने बाद बताओ, कहीं नहीं जाऊँगा, आपके सामने बैठा हूँ। और एक व्यक्ति जिसके पूरी बॉडी में बार बार बॉइल्स हो रहे हैं, बार बार फोड़े हो रहे हैं, बार बार उसको कोई कॉम्प्लिकेशन हो रहा है, बार बार डब्ल्यूबीसी अप एंड डाउन हो रहा है, केवल लिम्फो बूस्टर दे देना आप, ए टू वाला लिम्फो बूस्टर आपने दिया, कुछ समय बाद आप देख लेना, पता चल जाएगा क्या काम हो रहा। ये इस पूरी फिजियोलॉजी के बिहाफ पर बोल रहा हूँ, फिजियोलॉजी, एनाटॉमी, पैथोलॉजी को जोड़कर, ट्रायंगल जोड़कर हमने इसको प्रूफ किया। और मैंने हमारे, मेरी चार बैच हो चुकी है, चारों बैच को प्रूफ किया और चारों बैच ने इसको प्रूफ किया, मैंने उनको प्रूफ किया, उन्होंने सबको प्रूफ किया, और आज ये स्थिति है, हमारी बैच में नहीं है वो भी उसको इस्तेमाल कर रहे हैं, ठीक है। इसीलिए मैं आपको बता रहा हूं दोस्तों, कर्म करो, फल की चिंता मत करो, ठीक है। इस मेडिसिन को जब आप वहां पर देंगे तो याद रखिए आपको वहां का मीडियम को मेंटेन करना है। ये जो मीडियम है जो एक व्यक्ति के हेल्दी स्टेट को मेंटेन कर रहा है सेल्स के लेवल पर, उस मीडियम को आपको मेंटेन करना है। और जब इस मीडियम को मेंटेन करोगे जो एनवायरमेंट में आपके सर्वाइवल के लिए आवश्यक है, यदि आप जिंदा हैं तो उसके लिए ये मेटाबॉलिज्म आपको निर्धारित करना है, यानी यहाँ का जो सेल्स का अकॉर्डिंग सी है, इस सेल्स के न्यूट्रिशन को मेंटेन करना है। अगर आपने हेल्दी स्टेट में मेंटेन किया, आप लंबे समय तक बीमार नहीं होंगे, ठीक है। जो व्यक्ति न्यूट्रिशनल डाइट के बारे में जानता है कि मुझे ये खाना ये खाना न्यूट्रिशनल डाइट देना है, तो उस न्यूट्रिशनल डाइट का उपयोग करने के बाद ही आप हेल्दी स्टेट में आते हो, ऐसे नहीं आते हो, ठीक है। तो आपको पता है तो आ रहे हो ना, अगर आपको पता नहीं होगा तो क्या करोगे आप? कुछ नहीं, आपको कुछ आएगा ही नहीं, ठीक है। इसीलिए याद रखना दोस्तों, ये बहुत सर्वाइवल के लिए बहुत आवश्यक है। किसी भी प्रकार का अगर कोई इन्वर्टर्स अंदर प्रवेश करता है, मतलब कोई भी जीव जंतु, वायरस, बैक्टीरिया, फंगस कोई भी आपके बॉडी में प्रवेश करेगा, इमीडिएट आपके बॉडी में ऐसे रिस्पॉन्सेज मौजूद हैं, macrophages, mast cells, plasma cells, neutrophils, तुरंत हिस्टामिन, इंटरलुकिन, साइटोकाइंस, या आगे हम पढ़ रहे हैं दोस्तों, हमने इन्फ्लामेशन में पढ़ा इसको, नेक्रोसिस रिपेयर में पढ़ा। अब उसके बेसिक फिजियोलॉजी जब मैं बता दूंगा आपको, ये मैंने इसलिए पहले बता दिया क्योंकि हम डिसीजेस पढ़ रहे हैं। अब डिसीजेस में इन्फ्लामेशन हो रहा है, आपको समझ में नहीं आएगा। अब आपको सब समझ में आएगा कि हाँ यार इसमें ये ऑर्गन ऐसा अफेक्टेड है, हमको कुछ नहीं करना, हमको तो एंटीबायोटिक एंटीबायोटिक कुछ नहीं करना, हमारी तो ये मेडिसिन से ऐसे काम करेगी। आप देखो कॉन्फिडेंट आपका दो गुना बढ़ेगा, पेशेंट का तीन गुना बढ़ जाएगा, और पेशेंट कहेगा हाँ पॉजिटिविटी आएगी, और जैसे पॉजिटिविटी आएगी ना पेशेंट ठीक हो जाएगा। अगर नेगेटिविटी है आपके बॉडी में और आप अरे यार होगा कि नहीं होगा, चलो दे देता हूँ देखता हूँ, आप मान के चलो नहीं होना ठीक, ठीक है, क्योंकि आपके मन में शंका थी, आप मिसलीडिंग कर जाओगे। जो आपको सेकंड में देना था आप थर्ड में दे रहे हो, ठीक है, सेकंड में देना नहीं देना था फर्स्ट में देना था, आप थर्ड में दे रहे हो, ये कंडीशन डेवलप हो जाएगी। इसलिए पॉजिटिवनेस, अट्रैक्टिवनेस होना चाहिए दोस्तों। किसी भी प्रकार के इन्वेडर्स को जब प्रवेश करता है तो इमीडिएट रिस्पॉन्सेस आपके बॉडी में डेवलप होते हैं। कौन दे रहा है? आपकी बॉडी के सेल्स दे रही है, ठीक है। याद रखिएगा, बैक्टीरिया हो, टॉक्सिक सब्सटेंसेस हो, उनको प्रवेश करने में जैसे ही आपके बॉडी में प्रवेश करता है आपकी बॉडी रिस्पॉन्सेस देती है। लेकिन कौन कर रहा है भाई काम?
अकॉर्डिंग हर प्रकार की सेल्स बॉडी में अपना एक लेवल पर काम करती है। ये गॉड का गिफ्ट है और वही गिफ्ट आपको मिला हुआ है। इसीलिए डिवीज़न के द्वारा रिप्रोड्यूस होती रहती है सेल। माइटोटिक, मियोसिक, अर्धसूत्री, समसूत्री विभाजन के माध्यम से आपके बॉडी में लगातार सेल्स रिप्रोड्यूस होती है, लेकिन कुछ एक्सेप्शन होते हैं, जैसे न्यूरॉन, वो रिप्रोड्यूस नहीं होता। अगर न्यूरॉन में किसी प्रकार का डैमेज हो गया, वो रिप्रोड्यूस नहीं होता, याद रखना। लेकिन ये ज़रूर याद रखना कि आपकी बॉडी में मिलियंस ऑफ़ न्यूरॉन्स होते हैं, और अगर मिलियंस ऑफ़ न्यूरॉन, ऐसा तो नहीं है एक साथ वो सबके सब मिलियंस ऑफ़ न्यूरॉन्स आपके डैमेज हो गए, ठीक है। ये इलेक्ट्रोहोम्योपैथ कहता है अगर न्यूरॉन डैमेज है तो कितने न्यूरॉन डैमेज है, अरे कुछ तो है ना सपोर्ट के न्यूरॉन, आप उसकी एक्टिविटी को बढ़ा दो। इसीलिए पैरालिसिस के लेवल पर जब एस वन एफ़ वन को वन थाउज़ेंड टेन थाउज़ेंड में दिया जाता है, मिरेकल कैसे मिलता है? विन वन अगर बहुत पुराना है, हेरिडिटरी है, विन वन एट कर देते हैं लोग। आप रिज़ल्ट देखते हो तो बताते हो अरे साहब इतना बढ़िया रिज़ल्ट क्यों? इसके पीछे हमने बहुत लॉजिक पढ़ाई की है दोस्तों, इसके पीछे पूरे सीएनएस पे पढ़ाई की है हमने। और हमारा जो थर्ड सेम होता है ना चार महीने का, पूरा सीएनएस का होता है, यानी सेंट्रल नर्वस सिस्टम की जितनी भी डिसीजेस होती है सारे आपके अधिकार क्षेत्र में आ जाती कि किसको हम ठीक कर सकते हैं किसी को नहीं। इसीलिए हम कहते हैं सेरेब्रल एट्रोफी भी ईएस से ठीक हो सकता है, आपको आना चाहिए करते हैं, ठीक है। जब आपने ये सेल्स का पूरा अकॉर्डिंग से देख ली, इसका डिटेल हम कल पढ़ेंगे, लेकिन सेल को देख ली तो सेल से मिलकर तो टिश्यू बनता है ना। आप टिश्यू को कैसे देखोगे दोस्तों, आप टिश्यू के लेवल पर कैसे जाते हो? और अगर मैं आपको मेडिसिन डायरेक्टली बता दूँ तो आप ऑटोमेटिक मेडिसिन को समझ जाएँगे कि वाकई में ये मेडिसिन यहाँ काम करती है। दोस्तों समान रूप से काम करने वाली सेल्स के ग्रुप को हम दोस्तों टिश्यू कहते हैं। वहाँ ऐसा नहीं कि ये सेल अलग जा रही है, ऐसा अलग अलग, ऐसा नहीं, ठीक है। एक ही समान काम करने वाले को आप वहाँ पर टिश्यू कहते हो। बॉडी में कई प्रकार के टिश्यू होंगे जिनका अपना सब टिश्यू का अलग अलग काम होगा, इसीलिए सभी प्रकार के टिश्यू को हम चार मेजर टाइप में क्लासिफाइड करते हैं, जिन्हें हम प्राइमरी टिश्यू के नाम से जानते हैं। जब आप प्राइमरी टिश्यू के नाम से जानते हो ना, मेडिसिन यही नोट कर लेना, आप राइट डाउन कर लेना, मैं लिखूँगा नहीं, ठीक है। जब मसल्स टिश्यू की बात आती है, अब मसल्स टिश्यू की बात आ रही है, आप मुझे बताओ मसल्स टिश्यू में तीन प्रकार के मसल्स होती है। अगर तीन प्रकार के मसल्स है और अगर मैं आपको डायरेक्ट कह दूँ कि इस मसल्स पर ये मेडिसिन काम करता तो दोबारा कभी भी डिसीज होती है तो पूछना मत आप, आपको पूरा पता है कि आपको कौन सी मेडिसिन याद करना। जितने भी स्केलेटल मसल्स पर अगर कोई कैंसर भी डेवलप हो जाए, किसी प्रकार का डिस्ट्रक्शन भी हो जाए, आपको केवल दो मेडिसिन याद रखना है, सी फाइव एल वन।
ठीक है, जितने भी स्केलेटल मसल्स की डिसीजेस होती है वहाँ पर स्ट्रक्चरल डैमेज होता है तो सी फाइव एल वन की बात की जाती है। हम सेल पढ़ रहे हैं और सेल पढ़ रहे हैं तो उसके फ़ंक्शन को पढ़ रहे हैं। एस फाइव उसके फ़ंक्शन के लिए, ए वन उसके फ़ंक्शन के लिए, S five A one F one add कर दिया फ़ंक्शन पे जाएगी, C five L one F one add कर दिया, mainly C five L one add कर दिया, पूरे स्ट्रक्चर को कंट्रीब्यूट करेगी दोस्तों। याद रख लेना, भूलना मत। स्केलेटल डिसीज हुई, सी फाइव का मेन रोल। एनाल्जेसिक ड्रॉप आज आपको डाला जाएगा, आप देखिएगा उस एनाल्जेसिक ड्रॉप को डी सिक्स में दीजिएगा, आप रिज़ल्ट देखिएगा दोस्तों। मैं हर चैप्टर में आपको दो या तीन प्रोटोकॉल्स बताता हूं, ये आपका भविष्य तय करता है, आपको आना चाहिए दोस्तों। दूसरी बात, जब आप अंदर के ऑर्गन्स के लेवल पर जाते हो, क्या वहाँ भी स्केलेटल मसल होती है? नहीं साहब, वहाँ तो स्मूथ मसल्स होती है। अब स्मूथ मसल्स पे काम कराना कौन सी मेडिसिन, याद रख लेना इस बात को, स्मूथ मसल्स पर काम कराना सी वन, पहला सी वन, एल वन और P two, C one, L one and P two. ये पी टू टिश्यू रेमेडी है, भले ही लंग्स पे काम करता है लेकिन टिश्यू रेमेडी है, और टिश्यू रेमेडी होने के कारण स्मूथ मसल्स की नंबर वन रेमेडी, यानी किसी भी लेवल पर स्मूथ मसल्स में कोई भी डिजनरेशन डिस्ट्रक्शन हो रहा है, उसकी main remedy C one L one P two है दोस्तों। लेकिन एक और होता है cardiac muscles, heart, cardiac muscles में किसका दोगे आप? ठीक है, सबसे पहले कार्ड यानी heart A three C five L one, ठीक है, A three C five L one directly cardiac muscles पे काम करता है। तो अगर मान लो किसी को परफोरेशन हो गया, या बच्चों में आप जाते हो देखते हो कि उनके वाल प्योरली वहाँ पर डेवलप नहीं होते, अब वाल डेवलप नहीं होते तो सी लेमन क्यों देते हो? मत करो कंपाउंड रेमेडी, मत दो, आप देखो आपको रिजल्ट मिलता है क्या। लेकिन आप जब वहाँ पर C five A three F one युक्त मेडिसिन का उपयोग करते हो, आप देखो रिजल्ट, गारंटी मैं लेता हूं। हमने बहुत सारे केसेस ठीक किए हैं, आपको भी करने की जरूरत है दोस्तों। दूसरी बात, जब आप नर्वस टिश्यू की बात करते हो, नर्व्स में, नर्वस टिश्यू में न्यूरॉन्स होते हैं और उनकी सपोर्टिंग सेल्स होती है। न्यूरॉन्स और सपोर्टिंग सेल्स पर काम करना है, दो मेडिसिन डायरेक्टली न्यूरॉन्स और सपोर्टिंग सेल्स पर काम करती है। कौन सी? When one F one, ये डायरेक्ट न्यूरॉन पे काम करने वाली मेडिसिन है, लेकिन इनको जब नेगेटिव करके दिया जाएगा, रामबाण काम, बॉडी का ऐसा कोई सा नर्व नहीं है जहाँ काम नहीं होता। S one F one when one one thousand इसीलिए दिया जाता है, याद रखिएगा मेरी बात को, इसीलिए S one one thousand, when one one thousand, F one one thousand इसीलिए सिलेक्ट किया जाता है, क्योंकि हमको तो शुरू से पता है कि when one F one directly nervous system पे काम करती है, और इसीलिए वहाँ पर एस वन वन थाउजेंड पूर्ण रूप से ब्रेन पे काम करने लगती है, पूरी बॉडी को न्यूरोलॉजिकल वर्क को कंट्रोल, पूरी बॉडी को कंट्रोल करती है। लेकिन when one और एफ वन की बात करेंगे ना, आपकी हेरिडिटरी के लेवल को, आपकी बॉडी में जेनेटिक डैमेज के लेवल को कंट्रोल करने का काम करती है दोस्तों।
इसी प्रकार से जब आप आगे बढ़ते हो, आपकी बॉडी में एपिथेलियल सेल्स आती है। और ये एपिथेलियल सेल्स दोस्तों, आपकी बॉडी में squamous epithelial cells columnar epithelial cells cuboidal epithelial cells ये सब अपने लेवल पर आप देखेंगे काम करती है। और जब इन पे काम करने के बारी आएगी तो S five C one L one करना पड़ेगा। याद रखना S S five C one और एल वन ये डायरेक्टली स्क्वेमस सेल्स अब आपके पास अगर स्क्वेमस सेल्स कार्सिनोमा आता है तो ऑर्गेनो बूस्टर सी वन यूज़ करोगे कि नहीं करोगे? आप डिसाइड कर लेना, ठीक है? किसी भी प्रकार का squamous columnar cuboidal epithelial cells आता है फ़र्स्ट स्टेज में सी वन सेकंड स्टेज में जब सीरस फ्लूइड निकल रहा, बहुत फ्लूइड निकल रहा है सी टू जब देखो उसमें कार्टिलेज का इन्वॉल्वमेंट हो गया सी थ्री जब आप देखो हार्ट ट्यूमर हो गया, वहाँ पर सी फोर और जब आपको लगता है नहीं साहब, पस पड़ गया, बहुत ज़्यादा डैमेज हो रहा है, डिस्ट्रक्शन हो गया है, पांचवी स्टेज क्रॉस कर गया सीधा सी फाइव इसीलिए याद रखना, ये कैरेक्टरिस्टिक फीचर बता रहा हूँ, अर्ली स्टेज में कोई भी smooth muscle sorry epithelial tissue का कोई भी आया squamous columnar cuboidal epithelial cells का S five C one L one is the best medicine याद रखिएगा दोस्तों। चौथा होता है कनेक्टिव टिश्यू। अब कनेक्टिव टिश्यू क्या करता है, पूरी बॉडी को प्रॉपरली पकड़ कर रखता है। और कनेक्टिव टिश्यू प्रॉपर की बात करो, कार्टिलेज की बात करो, बोन की बात करो, ब्लड की बात करो, आपको पता होना चाहिए दोस्तों, ठीक है। ब्लड में ए थ्री सी फाइव का बहुत बड़ा रोल है, एल वन का बहुत बड़ा रोल है, ठीक है, आपको याद रखना है। दूसरी बात, कनेक्टिव टिश्यू में सी फाइव का सबसे बड़ा रोल होता है। सी फाइव क्या होता है, बाइंडिंग कैपेसिटी बढ़ाता है। आप वाउंड को ठीक करते हो ना गैंग्रीनाल फोर्स से, कर क्या रहे हो आप, आप टिश्यू को वहाँ पर मर्ज कर रहे हो, उसको जोड़ रहे हो, यही कारण है दोस्तों। आप बोन पे जाओगे सी फोर का रोल है, आप कार्टिलेज पे जाओगे सी थ्री का रोल है, ब्लड पे जाओगे ए थ्री का रोल है। आपको जब ये पता है तो C five L one A three is the major protocol, but cartilage है तो सी थ्री, बोन है तो सी फोर। याद रखिएगा, जब आपको ये पता लग गया कि कनेक्टिव टिश्यू में प्रॉब्लम हो रही है सी फाइव एल वन, ठीक है, कार्टिलेज में प्रॉब्लम हो रही है वहाँ पर सी थ्री एल वन, बोन में प्रॉब्लम हो रही है सी फोर एल वन, लेकिन ब्लड में हो रही तो ए थ्री एल वन। आपने अभी देख लिया, समझ लिया, यही कारण है, यही बारी क्या है, इसके अलावा कुछ नहीं बचता। इसके अलावा केवल ये बचता है, ये होते क्या है, इनका काम क्या है, आपकी बॉडी में क्या सपोर्ट करते हैं। अगर इनमें डिसीज होगी, ये फिजियोलॉजी ऐसी है, एनाटॉमी ऐसी है, डिसीज हुई तो पैथोलॉजी होगी, तभी तो डिसीज होगी ना। फिजियोलॉजी गड़बड़, एनाटॉमी गड़बड़, पैथोलॉजी आ गया, ये ट्रायंगल बन गया, ईएच में सामने आ गया ऑर्गन के डिसीज। क्यों? क्योंकि ईएच में ऑर्गन की रेमेडी दी जाती है, क्योंकि हमारी मेडिसिन ऑर्गन्स पे काम करने वाली होती है। अब आपको प्रोटोकॉल पूछने की जरूरत है क्या, मुझे बता देना दोस्तों आप, ठीक है। लास्ट पॉइंट आज का देखते हैं दोस्तों। चलिए टाइम ज्यादा हो गया, आप लोग बोर हो जाएँगे, कल देखेंगे हम।
ठीक है दोस्तों, ये मैंने थोड़ा सा कंसिडरेशन दिया है, प्रैक्टिकल दिया है, उम्मीद करूँगा आप लोगों को समझ में आया होगा। और जब इसका आगे का चैप्टर बढ़ाया जाएगा तो उम्मीद और ज़बरदस्त करूँगा कि सारे प्रोटोकॉल आप नोट कर लीजिएगा, मैं दोबारा नहीं बताऊँगा, दोबारा केवल प्रोटोकॉल बता के अलग हो जाऊँगा। आपको पूरी बारीकियाँ बता दी कि कौन सी मेडिसिन कैसे सिलेक्ट करना है, ये मैं आपको बता रहा हूँ। और रेमेडी आप खोल के पढ़ लेना जो मैंने आपको बताई, आपको समझ में आ जाएगा कि इसमें ये काम क्यों कर रही है। ठीक है, कोई क्वेश्चनिंग हो तो बता दीजिए।
Sir thank you.
Hello sir.
Ji Kapil sir.
Sir नमस्ते सर जी। लड़की को लो ब्लड प्रेशर हो गया है सर।
ज़ीरो में बैठेगा ना।
हेलो।
हाँ बोलिए।
सर बीपी लो हो गया बच्ची का मेरे।
हाँ।
हो गया उसका।
एस वन ए वन आर दे दो, एस सेवन आर दे दो।
हाँ सर। और उनके साथ मुझे लग रहा है कि अभी जो हमने पढ़ाया ना एनोरेक्सिया नर्वोसा, वो कंडीशन उसको डेवलप हो रही है।
पहले डी फोर, पहले डी पूरा आपको मैंने ट्रीटमेंट बता दिया, आपको दो आप वारी दे देना वहाँ पर एस टू फिफ्टीन आरी दे देना, बीपी भी कंट्रोल हो जाएगा। ठीक है
नमस्ते सर जी। अ, जैसे अ, ऐसे ठोकर लगने से जैसे स्वेलिंग आ जाती है उंगलियों में, तो वहाँ पे जैसे छोट थोड़ा सा एडिमा फॉर्म हो जाता है, निकलता नहीं है उस समय।
हाँ। बिल्कुल।
उस समय कैसा रहता है?
अगर वहाँ अगर वहाँ पर ब्लड कलेक्ट हो रहा है तो सीधा ए टू का, सॉरी एपीपी का 200 और ए वन का 1000 के तीन, कहीं भी कोई भी इंजुरी के कारण कॉम्प्लिकेशन होता है ए वन को दे दो आप 1000। ए वन आर्टरी या वेन्स का डायलेट होकर जितना भी फ्लूइड बाहर आता है, एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड बन जाता है, उसको रीअब्जॉर्ब करा देता है। इतना दम है ए वन का 1000 में, ए टू हंड्रेड में, याद रखिएगा आप। ठीक है,
APP sir, APP 200 and A one one thousand में एडिमा की।
तीन डोज, हाँ ए वन वन थाउजेंड का तीन डोज और एपीपी टू हंड्रेड को पंद्रह दिन लगातार सुबह शाम,
Okay sir, thank you sir.
है ना।
Good morning sir. Sir जैसे कि आपने आज सेल पढ़ाया सर, सेल में सर जैसे कि सेल्स फिर टिश्यू फिर ऑर्गन फिर बॉडी फिर सिस्टम, लेकिन सेल्स में भी सर गोल्जी और माइटोकॉन्ड्रिया, न्यूक्लियस और डीएनए, तो इनके भी सर कुछ स्मॉल सेल्स होते हैं क्या अंदर?
गुड मॉर्निंग जी। हाँ हाँ बिल्कुल होंगे, अब बताऊँगा मैं आपको, पूरा छोड़ूँगा थोड़ी, पूरा बाकी है अभी तो, अभी तो इंट्रोडक्शन, अभी तो इंट्रोडक्शन चल रहा है।
जी सर। जी सर, इंतजार है सर बस।
मेरा काम बहुत अलग है, मैं एक एक चीज को डेमोन्स्ट्रेट करके बताऊँगा ये किन किन चीजों से बने होते हैं।
जी सर बस।
आप कहते हो ना प्रोटीन, लिपिड, कार्बोहाइड्रेट, सब लोग यही बात करते हैं मेटाबॉलिज्म बढ़ाओ, मेटाबॉलिज्म बढ़ाओ।
जी जी।
मैं कहता हूँ आप ये चीज सीखो कि सेल में अगर कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन, फैट, लिपिड्स की बात करेंगे तो सेल में इनका क्या फंक्शन है, आप ये सीखो। आप ये मत सीखो कि क्या है, किसको क्या खिलाना क्या नहीं खिलाना, हमको मतलब ही नहीं है ये वालों को। हमको ये मतलब है कि हम सेल्स की मोटिलिटी कैसे मेंटेन करेंगे, उसके फंक्शन कैसे मेंटेन करेंगे। क्यों? क्योंकि सेल मेम्ब्रेन भी इन तीनों स्ट्रक्चर से बना होता है जिसमें कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन और फैट है। अगर आपके बॉडी में कार्बोहाइड्रेट जाता तो क्या, कम तो क्या, क्योंकि आप तो पॉजिटिव नेगेटिव की बात करते हो ना।
अकरम सर,
जी। जी, जी, जी सर।
सर
हमें ये, हमको ये सीखना है, बाकी कुछ नहीं सीखना। मेटाबॉलिज्म क्या होता है, हमारी क्यूरी है, हम जानेंगे मेटाबॉलिज्म क्या होता है जब डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ेंगे। लेकिन सेल में अगर कार्बोहाइड्रेट प्रोटीन फैट का लेवल हमको पता है ना, तो दुनिया की कोई भी ताकत आ जाए हमको पता है इस पेशेंट को क्या करना। तीन पेशेंट आए, तीन पेशेंट आए, एक पेशेंट आया जिसका वजन है, मतलब हाइट देखो पांच फीट और वजन कितना चौबीस किलो।
जी सर, यही
आप क्या समझ रहे हो?
ये तो अंडरवेट है।
वही उसी प्रकार, उसी प्रकार का दूसरा पेशेंट आया, बिल्कुल हाइट के हिसाब से, मतलब एक फीट पे बारह किलो, पांच फीट है, उसका वजन साठ किलो, ठीक है, वो आया तो क्या, और एक तीसरा पेशेंट आया हाइट पांच लेकिन वजन अस्सी किलो।
वो सही है।
अब मुझे बताओ तीनों में एक जैसी बीमारी है, ट्रीटमेंट क्या एक जैसा होगा?
नहीं, बिल्कुल नहीं।
बिल्कुल नहीं। ये ये अच्छे सर आप तुरंत समझ गए, क्योंकि जो नॉर्मल है उसको केवल बैलेंस करने की जरूरत है, जो बिल्कुल लो कैटेगरी में उसमें बढ़ाने की जरूरत है, और जो वहां पर बहुत ज्यादा बढ़ा हुआ है उसको घटाने की जरूरत है। अब आप प्रोटोकॉल देखो, यहां पर कम है, आप जनरल टॉनिक में C four S five R E डाल के दे दो, क्या होगा, बढ़ेगा, ठीक है, हेल्दी स्टेट में आएगा। अगर वो जो बढ़ा हुआ है उसको C four L one two hundred दे दो, आपने क्या करा अभी के अभी देख लो आप डिफरेंस, ठीक है। मेडिसिन यही सिलेक्ट किया ना यहाँ पे यार, जनरल टॉनिक में एल वन है ऑलरेडी, ठीक है, सी फोर आपने अलग करा, एस फाइव आर ई करा, क्यों करा आपने एस फाइव से फंक्शन बढ़ा दिए, पूरी बॉडी के ग्लैंडुलर सिस्टम को बढ़ा दिया, सी फोर से आपने मिनरलाइजेशन कैपेसिटी बढ़ा दी, आर ई से आपने पूरी बॉडी को स्टिमुलेट कर दिया।
जी, जी। जी।
यानी आपकी समझ आ रही है कि यार हम ऐसा कर सकते हैं। वहां पर हमको क्या करना है, हमको जो सेल और टिश्यू में फैट डिपॉजिट है उसको पिघाल के ब्लड में लाना है, ठीक है। उसके बाद ओबेसिट्रान दे दो आप पांच पांच एम एल सुबह शाम, जो पिघल के आ रहा है ना फैट, गल के कैसे फैट मेटाबॉलिज्म बढ़कर बाहर निकल जाएगा। जब आप डाइजेस्टिव सिस्टम आगे पढ़ोगे और वहां पर जब फैट पढ़ लोगे ना कि फैट मेटाबॉलिज्म में ये काम कर रहा, ऑटोमेटिक समझ में आ जाएगा आपको, ठीक है ना अकरम सर जी।
जी सर, बहुत अच्छा।
ये चीज है, मैं नहीं चाहता, मैंने आपसे सोलह महीने का अगर पैसे लिए तो मैं चाहता हूँ सोलह महीने बाद आप मुझे याद रखो, दूसरे जैसे गालियां न दो, ठीक है ना, मैं ये चाहता हूँ, ठीक है
नहीं सर।
सर सर जैसे अ, जैसे मार लगी, इडिमा आया है और पेरिस्टोमियम में हल्का सा क्रैक आया, तो ऐसे पेशेंट के भी यही वर्क करेगा?
जी मैडम।
ए वन वन थाउजेंड
बिल्कुल, उसमें आप पेरियोस्टियम पे अगर आपको प्रॉब्लम नजर आई है तो आप ये बताओ पेरियोस्टियम किसका पार्ट है?
बोन बोन का पार्ट है सर, आउटर कवरिंग.
बोन का पार्ट है, उसकी उस पर कौन सी मेडिसिन काम करती है?
सी फोर, सी फोर
आपकी मेडिसिन आपने निकाल ली, ठीक है,
सर पोटेंसी.
ठीक है। कभी भी ऐसा हो, कभी भी ब्रेक हो, क्रैक हो, बोन के लेवल पर हो, तो सी फोर एस इलेवन मैं आपको पढ़ा चुका हूँ ये चीज, आप सी फोर एस इलेवन में जाइए, टू हंड्रेड डाइल्यूशन दे दीजिए उसको सुबह शाम पंद्रह दिन, आप देख लीजिएगा पेरियोस्टियम का क्रैक भी ठीक हो जाएगा। आप करा लीजिएगा एक्सरे पंद्रह दिन में, ठीक है
Ji sir, thank you.
Ji.
ठीक है दोस्तों?
Sir good morning sir.
Good morning
Sir एक चीज पूछ रहा था जैसे किसी पार्ट में या टिश्यूज में कहीं इन्फेक्शन हुआ और ब्लड का या वेस्ट मटेरियल कलेक्ट हो रहा है और अ, मतलब उसके जो टीएलसी डीएलसी नॉर्मल आ रहे हैं वैसे तो अपने को इससे कोई मतलब नहीं है लेकिन अपन सर जैसे लिम्फ बूस्टर का प्रयोग करते हैं नेगेटिव में तो इसको क्या इफेक्ट करेगा क्या सर?
हाँ। हाँ। हम्म। बिल्कुल करेगा सर, बिल्कुल इफ़ेक्ट करेगा। आप लिम्फो बूस्टर का प्रयोग करोगे ना तो जहाँ भी आपकी बॉडी में गंदगी मौजूद है ना, साइटोकाइन्स, आप इंटरल्यूकिन्स के लेवल पर जाकर काम कर रहे हो। आप जो मास्ट सेल इन्फ्लामेशन ने बताया ना, जैसे इन्फ्लामेशन होता है, हिस्टामिन निकलता है, इंटरल्यूकिन, साइटोकाइन्स, आप उसको स्टिमुलेट कर रहे हो, आप उसको स्टिमुलेट कर रहे हो।
जी। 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 जी।
अब वो स्टिमुलेट होगा तो क्या होगा, पूरी इन्फ्लामेटरी प्रोसेस उस जगह पे पहुँच जाएगी जहाँ आपको पता नहीं, पेशेंट को पता नहीं कि इन्फ्लामेशन यहाँ है, वहाँ पहुँच जाएगी।
जी।
और वहाँ पहुँच जाएगी तो फिर यही काम होगा ए टू वाला, यहाँ से जितनी भी गंदगी है ना वीनस चैनल में जाने लग जाएगी।
जी।
और वीनस चैनल में जैसे ही चली गई, आप चले जाओ किडनी के लेवल पर प्यूरिफिकेशन के लिए जाएगा, तुरंत वॉश आउट हो जाएगा।
जी।
बस यहाँ पर याद रखना एस सिक्स का सपोर्ट कर दीजिए आप। जब आप इंटरलिंक देख रहे हो कि भाई वेस्टेज मेटल हमारी बॉडी में जमा है, लिम्फो बूस्टर दे रहे हैं, अगर लिम्फो बूस्टर के साथ आपने एस सिक्स कर दिया तो एस सिक्स क्या है, लास्ट मेटाबॉलिक रेमेडी।
जी जी। जी जी।
तो आपने क्या कर दिया, आपने तो बिल्कुल ऐसा काम कर दिया कि पेशेंट परमानेंटली क्योर हो जाएगा।
जी। जी।
ठीक है ना जी,
तो सर इसमें एस सिक्स में एल वन वाई बी दोनों ऐड कर सकते हैं क्या सर?
बिल्कुल कर सकते हो। देखो यूटीआई से अगर किसी चीज को इंफ्लामेटरी लेवल पर जाना है, S six C six Y B is a miracle. अब मैं यही कहता हूं, अब आप मुझे बताओ, बी पॉजिटिव है, वाई नेगेटिव है, अब मुझे बताओ उसके बावजूद इतना मिरेकल काम हो रहा है, तो भाई ये तो फिर रूल्स एंड रेगुलेशन ईएच के खिलाफ काम कर रहे हो आप।
जी जी सर। जी।
लेकिन यहाँ पर मैं ये मानता हूं आपकी बॉडी में हर ऑर्गन पॉजिटिव काम नहीं कर रहा, हर ऑर्गन नेगेटिव काम नहीं कर रहा, कुछ ऑर्गन पॉजिटिव कर रहे हैं, कुछ नेगेटिव कर रहे हैं।
जी। जी।
किडनी में भी कुछ चीजें बहुत पॉजिटिव हो रही है और कुछ नेगेटिव हो रही है, ये उसको बैलेंस कर देता है।
जी। जी।
ठीक है, इसीलिए एस सिक्स वाई बी आपको मैं चैलेंज करता हूं, किसी को डी टू में देकर देख लेना यूटीआई वाले को, ठीक है, आप कोई मत देना, एस टू मत देना, सी टू मत देना, सी सेवेंटीन मत देना, कुछ मत देना।
जी जी। जी।
उसको बहुत ज्यादा ब्लीडिंग हो रही है, हिमेचूरिया हो रहा है, किसी भी प्रकार के कोई कॉम्प्लिकेशन है, केवल डी टू में दे देना। मैं डी वन डी टू की प्रैक्टिस सिखाता हूं सर, और जब प्रैक्टिस की जाती है ना एक्यूट केस में 24 घंटे में रिजल्ट आता है, ओनली 24 आवर्स। ठीक है ना जी
जी जी sir. Thank you sir.
जी, ठीक है दोस्तों, आज इतना ही रखते हैं, कल हम, हाँ जी नमस्ते
नमस्कार सर। जी एनाल्जिक ड्रॉप का जी कल की बात बताते हैं। हम 116 किलोमीटर भगत सिंह की जयंती पे यात्रा की और लगातार 116 किलोमीटर साइकिल यात्रा करके आए तो घुटने तो वो जाम हो गए, लेकिन हमने एनाल्जिक ड्रॉप लिया।
जी।
आज सुबह वैसे ही वर्क कर रहा हूँ मैं जैसे कल कर रहा था।
हेड्स अप्स, सर आपको हेड्स अप, आपने प्रूव किया, इसलिए आप सबसे बड़े इलेक्ट्रोहोम्योपैथ फिजिशियन है। मैं यही कहता हूँ सर, जब आप अपने डेली रूटीन में इन चीजों को शामिल करेंगे ना, तो ऐसी ऐसी चीज, अब आप मुझे बताइए 24 घंटे में आपने एनाल्जेसिक का रिजल्ट लिया, only 24 hour, it's a miracle. ठीक है, ये मिरेकल है। मैं आज अभी आपको ग्रुप में डाल दूंगा, जो आप लोगों को पता है क्या एनाल्जेसिक ड्रॉप का फार्मूला, नहीं पता हो तो मैं डाल दूंगा आज, ठीक है। आप लोग यूज कीजिए उसको और फीडबैक बताइए। मैं कहता हूँ हंड्रेड परसेंट। आप कितना बता जी
सर, जनरल टॉनिक और नेचुरल टॉनिक भी डाल दीजिएगा सर, हम लोग नए जुड़े हैं इसमें।
सर, वो आगे बताया जाएगा सेल्स में, ठीक है,
अच्छा ठीक है, okay sir, thank you,
audio उसका पूरा बना के डाला जाएगा, है ना।
thank you sir.
अभी क्या ओपन क्लास चल रही है सर, इसलिए मैं ओपन क्लास में किसी को देना नहीं चाहता।
Good morning sir.
वो मेरा 25 साल की मेहनत है, अगर ओपन क्लास में चली गई तो दूसरे क्लास वाले भी मजे लेंगे उसके। मैं नहीं चाहता। आप मेरी क्लास में है, आपको मिलेगा बाकायदा lympho booster, natural tonic, power booster, इनका पूरा ऑडियो बनाया जाएगा और आपको डाला जाएगा, ठीक है।